हेलो एवरीवन, मेरा नाम है सुधांशु दुबे। एक बार फिर हाजिर हूं आप सभी के बीच में संजीवनी jee के S block number lecture number third के अंदर। तो चलिए बेटा क्या कुछ पढ़ने वाले हैं। तो जैसा कि हमने लास्ट टाइम पे रिएक्शन पार्ट को चालू किया था, तो आज हम रिएक्शन पार्ट को ही आगे बढ़ाएंगे। हम बहुत सारी चीजें सीखने वाले हैं इसके अंदर, CASTNER KELLENER CELL के बारे में सीखेंगे, लिक्विड NH3 के बारे में सीखेंगे, बहुत सारी ऐसी बातें, अनकही बातें जो कि एनसीईआरटी, माता रानी, गीता, बाइबल, कुरान के अंदर लिखी हुई है, उन सारी बातों पर एक विस्तृत चर्चा तो बनती है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं बेटा। सबसे पहली चीज अगर मैं आपसे बात करूं कि आज हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, तो आज हम पढ़ने वाले हैं रिएक्शन ऑफ एस ब्लॉक। क्या पढ़ने वाले हैं? रिएक्शन ऑफ एस ब्लॉक। क्या पढ़ने वाले हैं बेटा? तो रिएक्शन ऑफ एस ब्लॉक पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब रिएक्शन ऑफ एस ब्लॉक में जैसा कि हमने लास्ट डिस्कशन रखा था कि अगर आपको याद हो कि K2CO3 के बारे में हमने कहा था, K2CO3 के बारे में वहां पर चर्चा की थी कि KO2 जो कि एक क्या है आपका, एक सुपर ऑक्साइड है। कैसे पता चलेगा? तो K के ऊपर कितना चार्ज होता है? प्लस वन। ऑक्सीजन के ऊपर कितना चार्ज आएगा बेटा? तो ऑक्सीजन के ऊपर आपका चार्ज कितना आ जाएगा? डेट इज माइनस वन, है ना। यानी कि अगर O2 के ऊपर बात किया जाए माइनस वन, अगर दो ऑक्सीजन है तो दो ऑक्सीजन के ऊपर चार्ज कितना आएगा? माइनस हाफ, माइनस हाफ आएगा, ठीक है। अगर KO2 को हम CO2 के साथ ट्रीट करते हैं तो क्या बनता है? K2CO3 plus ये क्या लिबरेट कर देता है? O2 कहा जाता है, लिबरेट कर देता है। अब समझने की कोशिश करना, या रिलीज कर देता है, दोनों बातें आप कह सकते हैं। मुद्दा क्या है यहाँ पे कि जैसे कि हम कहा जाते हैं, पनडुब्बियों में जाते हैं, ठीक है, सबमरीन्स के अंदर, ठीक है, या फिर अंतरिक्ष यान में जाते हैं, स्पेस शटल के अंदर, तो वहां पे क्या होता है कि हम बहुत बड़े-बड़े ऑक्सीजन के सिलेंडर नहीं ले जा सकते। तो यहां पे हम क्या यूज करते हैं? KO2 के टेबलेट्स यूज करते हैं, जो कि करता क्या है, जो कि CO2 के साथ रिएक्ट करने पे क्या रिलीज कर देता है? O2 release कर देता है। यानी कि अगर हम बात करें स्पेस शटल या सबमरीन के अंदर इसका यूज किया जाता है टू प्योरीफाई एयर, वायु को शुद्ध करने के लिए, टू प्योरीफाई एयर मतलब वायु को शुद्ध करने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं बेटा? तो वायु को शुद्ध करने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? तो हम यूज करते हैं KO2 के, आ, कहा जाता है कि कैप्सूल्स का यूज करते हैं, जिसके जरिए हम क्या करते हैं, वहां से O2 extract कर लेते हैं, जो कि हमारे बहुत सारे काम आती है, ठीक है। ऐसी ही अगर हम बात करें कि KO2 की तरह अच्छे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में Na2O2 भी करता है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें, हालांकि इतना डिटेल कभी पूछना नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी अगर मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि NO2O2, Na2O2 जो है, Na2O2 जो होता है ये कहा जाता है एक परऑक्साइड। अब परऑक्साइड भी KO2 की तरह ही काम करता है। क्या, कैसे, एक एग्जांपल देके बताओ। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे बात करता हूं बेटा, Cr plus three किस कलर का होता है? ग्रीन कलर का। किस कलर का होता है? ग्रीन कलर का। और इसको ये किसमें कन्वर्ट कर देता है बेटा? तो इसको ये कन्वर्ट कर देता है Na2CrO4 में। किसमें कन्वर्ट कर देता है? Na2CrO4 में। अब देखो होता क्या है, सोडियम तो होता है कलरलेस, कैसा होता है बोलो जल्दी? कलरलेस।
है ना। वहीं अगर क्रोमेट आयन की अगर हम बात करें, क्रोमेट आयन समझ रहा हूं मैं किसकी बात कर रहा हूं, क्रोमेट आयन बोले तो C R O four minus two, इसका कलर होता है बेटा येलो कलर। कैसा होता है? येलो कलर होता है। कैसा होता है? येलो। अब समझने की कोशिश करो, N A two C R O four है, ये कैसा सॉल्यूशन बनाता है? तो ये बनाता है बेटा येलो सॉल्यूशन, पीला विलयन बनाता है। कैसा बनाता है? पीला विलयन, पीला विलयन बनाता है। क्या बनाता है बेटा बोलो जल्दी? पीला विलयन बनाता है। तो जरा गौर से यहां पे देखो और समझो कि ये करता क्या है, ये पीला विलयन बनाता है। अब अगर मैं बात करता हूं आपसे Na कैसा है, तो Na तो आपका कैसा है बेटा? कलरलेस है। और क्रोमेट आयन कैसा होता है? ये क्रोमेट आयन, क्रोमेट आयन होता है येलो। तो ओवरऑल कलर कैसा आएगा? तो येलो सॉल्यूशन आएगा। अब देखो यहां पे ये प्लस थ्री में है, समझने की कोशिश करो, यहां पे ये कितने में है? प्लस थ्री में। यहां पे ये कितने में होता है? प्लस सिक्स में। कैसा सर? एक ऑक्सीजन के ऊपर चार्ज कितना होता है? माइनस टू। कितने ऑक्सीजन है बेटा? चार। चार इंटू माइनस टू कितने हो गए? Minus eight. Minus eight में से इसने सोडियम ने क्या बोला कि मैं तो प्लस टू को चलो मैनेज कर दूंगा, बैलेंस कर दूंगा। बचा कितना? प्लस छह। तो प्लस छह किसके ऊपर चला जाएगा? क्रोमियम के ऊपर। यानी ये जब प्लस थ्री से प्लस सिक्स जाता है तो ये सॉल्यूशन किस कलर का नजर आने लगता है? येलो कलर का। शुरू में इनिशियली ये किस कलर का होता है? तो ये होता है ग्रीन कलर का। लेकिन जैसे ही हम इसको N A two O two के साथ ट्रीट करेंगे तो ये प्लस थ्री से उठा के कहां रख रहा है? प्लस सिक्स में। यानी कि अगर प्लस थ्री से किसी चीज को उठा के प्लस सिक्स में रखा जा रहा है, ऑब्वियस है इसके लिए इलेक्ट्रॉन का लॉस हुआ है या इलेक्ट्रॉन गेन हुआ है? तो जवाब है सर इलेक्ट्रॉन छोड़ना पड़ा है, इलेक्ट्रॉन छोड़ा गया है। कितना इलेक्ट्रॉन छोड़ना पड़ा है? कितना इलेक्ट्रॉन छोड़ना पड़ा है सर? प्लस थ्री पहले था, प्लस सिक्स अब है, यानी तीन इलेक्ट्रॉन छोड़ना पड़ा है। यानी कि N A O two, N A two O two किसकी तरह काम कर रहा है सर? N A two O two किसकी तरह काम कर रहा है? इलेक्ट्रॉन लेने वाला, इलेक्ट्रॉन ले रहा है। अगर इलेक्ट्रॉन ले रहा है बेटा तो ये किसकी तरह काम करेगा बोलो जल्दी? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह। तो यहां पे Na2O2 किसकी तरह काम करता है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। किसकी तरह काम करता है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह। किसकी तरह काम करता है बेटा बोलो जल्दी? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करता है। ठीक है, तो अगर हम बात करें कि सबमरीन्स या स्पेस शटल के अंदर किस यौगिक का यूज करते हैं हम, that is KO2 यानी कि पोटेशियम सुपर ऑक्साइड का यूज करते हैं। ठीक है, क्या उसकी तरह Na2O2 भी काम कर सकता है? जी हां साहब, बिल्कुल कर सकता है। Cr plus three को उठा के किसमें कन्वर्ट कर देता है? क्रोमेट आयन में कन्वर्ट कर देता है। और क्रोमेट आयन जो होते हैं वो कैसे होते हैं? वो येलो सॉल्यूशन होते हैं। कैसे होते हैं? येलो सॉल्यूशन होते हैं। ये रहा। ठीक है, अब अगर हम आगे नेक्स्ट चलते हैं तो देखो Li2O, यानी कि अगर हम बात करें लिथियम का ऑक्साइड ले लिया गया, सोडियम का परऑक्साइड ले लिया गया, और ऐसे ही आ, क्या ले लिया गया? पोटेशियम का सुपर ऑक्साइड। तो पहले मैं आपको कुछ चीजें बता देता हूं। कहीं पे भी अगर वर्ड सोडा आता है, मतलब मान के चलिए वहां पे सोडियम जैसा कुछ प्रेजेंट है, पोटाश जहां पे दिख रहा है आपको मतलब पोटेशियम जैसा, लाइम जहां पे आपको दिख रहा है यानी कि कैल्शियम जैसा कुछ ना कुछ प्रेजेंट है, पक्की बात है। अब देखो जब लिथियम ऑक्साइड को लेके पानी के साथ ट्रीट करोगे तो क्या बनेगा?
आप एक काम करो, आप इसको तोड़ो, आपको खुद ब खुद नजर आएगा। यहां पे जब तोड़ोगे तो यहां पे नजर आएगा Li plus, और क्या नजर आएगा बोलो जल्दी, O minus two. कितने लिथियम है? दो लिथियम है, तो दो Li plus. अब ऐसे ही जब आप पानी को ब्रेक करते हो बेटा, जब आप पानी को ब्रेक करोगे तो पानी किसमें टूटेगा? पानी टूटेगा H plus ion में, और किसमें टूटेगा? O minus ion, OH minus ion में टूटेगा या नहीं टूटेगा? अब देखो होता क्या है कि यहां पे लिथियम प्लस वाला पार्ट किसके साथ चला जाएगा? ये तो किसके साथ चला जाएगा बोलो बेटा? तो ये किसके साथ चला जाएगा? ये OH माइनस वाले पार्ट के साथ चला जाएगा। किसके साथ चला जाएगा बोलो जल्दी? तो ये OH माइनस वाले पार्ट के साथ चला जाएगा, ठीक है। वही अगर मैं बात करूं H किसके साथ जाएगा, तो O के साथ जाएगा। अब एक एक चार्ज चिपकाते जाओ तो Li plus है, OH माइनस है, इसका चार्ज इसके पांव में चिपकाओ, इसका चार्ज इसके पांव में, बना क्या? LiOH बन गया। प्लस अगर मैं तुमसे बात करता हूं, यहां पे क्या है, H और OH है, सॉरी H और O है, समझने की कोशिश करना बेटा। यहां पे अगर मैं आपसे बात करता हूं तो यहां पे क्या बनेगा, H plus है, O के ऊपर माइनस टू, इसका चार्ज इसके पांव में, इसका चार्ज इसके पांव में, आपका क्या बन चुका है, तो आपका ये बन चुका है H2O। क्या बन चुका है बेटा? H2O बन चुका है, ठीक है। ऐसे ही अगर हम का, का, Na2O2 को यानी कि परऑक्साइड को लेके अगर जब हम पानी के अंदर डालेंगे, देख बेटा होगा क्या, यहां पे क्या क्या बनेगा, तो यहां पे बनेगा Na plus और O2 minus का मतलब क्या बन गया, O minus बन जाएगा, दो Na plus बनेंगे, दो O minus बनेंगे। ऐसे ही पानी को तोड़ोगे तो क्या बना लेगा ये, तो H plus बना लेगा और क्या बना लेगा, OH माइनस बना लेगा। क्या बना लेगा, OH माइनस बना लेगा। अब यहां पे एग्जैक्टली होता क्या है जरा गौर समझना, ये जो Na है ये किसके साथ कंबाइन करके निकल जाएगा, तो ये निकल जाएगा NaOH बन के। क्या बन के निकल जाएगा, NaOH, ठीक है। बचा क्या, अगर मैं आपसे बात करता हूं यहां पे दो नेगेटिव आयन है, दो ऑक्सीजन है, तो दो हाइड्रोजन भी ले लेते हैं, तो ये क्या बनाएंगे, तो यहां पे अगर आप देखोगे तो ये क्या बनाते हैं, H2O2 बनाते हैं। क्या बनाते हैं, H2O2। यानी लिथियम के ऑक्साइड के साथ जब वाटर को ट्रीट करोगे तो लिथियम का हाइड्रोक्साइड बन रहा है, लिथियम हाइड्रोक्साइड बन रहा है। क्या बन रहा है, लिथियम हाइड्रोक्साइड बन रहा है। और यहां पे अगर हम बात करें कि यहां पे क्या बन रहा है, तो यहां बन रहा है हाइड्रोजन परऑक्साइड। क्या बन रहा है, हाइड्रोजन परऑक्साइड बन रहा है। क्या बन रहा है, हाइड्रोजन परऑक्साइड। यानी कि Na2O2 को लेके पानी में डालोगे तो क्या बनेगा, यहां परऑक्साइड बनेगा। परऑक्साइड को पानी में डाला, परऑक्साइड बनेगा। सबसे जबरदस्त बात क्या है बेटा, KO2 के साथ है। सबसे जबरदस्त बात जो है वो किसके साथ है, KO2 के साथ। जब आप KO2 को पानी में डालोगे तो आपको पता है ये कैसे टूटेगा, K plus है ना, ये कैसे बनेगा, K plus और क्या बनाएगा आपका O2 minus, ठीक है। ऐसे ही पानी को तोड़ोगे तो क्या बनाएगा ये H plus और क्या बनाएगा OH माइनस। समझ रहा हो मेरी बात को? तो यहां K plus OH माइनस के साथ कंबाइन कर जाएगा, समझ रहा हो मेरी बात को? H जो है ये किसके साथ कंबाइन करेगा, O2 के साथ, तो यहां पे क्या बनाएगा HO2। और HO2 जो होता है ये क्या होता है, हाईली अनस्टेबल होता है। क्या होता है, हाईली अनस्टेबल। ये कैसा होता है, हाईली अनस्टेबल होता है। तो हाईली अनस्टेबल होने की वजह से ये क्या करेगा, तो ये फर्दर कंबाइन करके ये क्या बना लेगा, यहां पे H2O2 और साथ में क्या लिबरेट कर देता है, O2 liberate कर देता है, ठीक है। तो यहां पे क्या बनेगा, यहां पे आपका बनता है H2O2 plus क्या बनता है, एक मिनट, यहां पे अगर मैं बात करूं तो H2O2 plus क्या निकल जाता है, O2 निकल जाता है। अब समझने वाले मुद्दे की बात क्या है कि तीनों जगह देखोगे तो पानी टूट रहा है, दिस इज वाई हम इसको क्या बोल सकते हैं, हाइड्रोलिसिस। क्या बोल सकते हैं, हाइड्रोलिसिस। क्या बोल सकते हैं बोलो बेटा, हाइड्रोलिसिस। मुद्दे की बात यह है कि जब KO2 को आप तोड़ रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि यहां O कितने में है, तो परऑक्साइड में कितने में होता है बोलो जल्दी, दो ऑक्सीजन के ऊपर कितना चार्ज है, माइनस दो का चार्ज है, हाँ या ना। अगर एक ऑक्सीजन के ऊपर यहीं पे देखोगे दो ऑक्सीजन पे माइनस दो है, तो एक ऑक्सीजन पे कितना होगा, माइनस वन माइनस वन, और दो ऑक्सीजन पे कितना है, माइनस टू है। O2 के अंदर अगर हम बात करें तो चार्ज कितना है, जीरो है। कितना है बोलो बेटा, जीरो है। अब KO2 के अंदर देखो तो माइनस वन यहां पे था, मतलब कि एक के ऊपर अगर देखा जाए तो माइनस हाफ था। कितना था, अगर मैं बात करूं यहां पे कि चूंकि ये दो ऑक्सीजन से मिलकर बना है तो इसके ऊपर भी माइनस हाफ और इसके ऊपर भी क्या आएगा, माइनस हाफ आएगा। अब माइनस हाफ से ये कहां जा रहा है, माइनस वन में भी जा रहा है और जीरो में भी जा रहा है। यानी कि अगर मैं बात करूं, समझने की कोशिश करना, माइनस हाफ से ये कहां जा रहा है, माइनस वन में जा रहा है, मतलब इलेक्ट्रॉन खा रहा है। ऐसा सोचो ना, माइनस वन से माइनस टू में गया, एक इलेक्ट्रॉन खाया इसने, मतलब इलेक्ट्रॉन खा भी रहा है और साथ में ये माइनस वन से जीरो में भी आ रहा है। यानी कि अगर हम बात करें कि सेम ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन भी हो रहा है और रिडक्शन भी हो रहा है, यानी कि जहां पे सेम एलिमेंट का ऑक्सीडेशन भी हो रिडक्शन भी हो, ऐसी रिएक्शन को बेटा डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन कहा जाता है। कैसी रिएक्शन कहा जाता है, डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन। यानी कि अगर मैं तुमसे बात करूं कि पोटेशियम के परोक्स, सॉरी, पोटेशियम के सुपरऑक्साइड को जैसे ही आपने किसके अंदर डाला, जैसे ही आपने पानी के अंदर डाला, तो इसने क्या शो करना शुरू कर दिया, डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन शो करना शुरू कर दिया। अब मुद्दे की बात यह है, मुद्दे की बात समझना, तीनों केस में हाइड्रोलिसिस तो हुई है। अब अगर मैं तुमसे बात करूं, समझने की कोशिश करो कि HO2 क्या होता है, हाईली अनस्टेबल, तो पानी में जाते ही क्या करता है, पानी का ऑक्सीजन छीन के खुद तो क्या बना लेगा, खुद बना लेगा H2O2, और साथ में क्या लिबरेट कर रहा है, O2। यानी पानी में जाने के बाद से ये क्या कर रहा है, बहुत तेजी से O2 liberate कर रहा है, यानी कि ये क्या हुआ, जबरदस्त ऑक्सीडाइजिंग आयन हुआ। मुद्दे की बात क्या है कि मुद्दे की बात यह है बेटा, अगर आपको सुपर ऑक्साइड दे दिया जाए, क्या दे दिया जाए, सुपर ऑक्साइड, और आपको क्या दे दिया जाए, पर ऑक्साइड दे दिया जाए, सुपर ऑक्साइड पर ऑक्साइड दोनों में ऑक्सीडाइजिंग पावर पूछी जाए तो सुपर ऑक्साइड की ज्यादा होती है कंपेयर टू किसके, पर ऑक्साइड के ऑक्सीडाइजिंग पावर। अब अगर मैं तुमको यहां पे एक्सप्लेन करूं तो जरा गौर से यहां पे समझने की कोशिश करना बेटा, यहां पे इस छोटे से ब्रैकेट के अंदर है ना, यहां पे समझने की कोशिश करो बेटा। जैसे आपने लिया क्या O2 minus, अब O2 minus कहां जा रहा है समझने की कोशिश करो। O2 minus मतलब O के ऊपर कितना चार्ज है, माइनस हाफ का। वहीं O2 minus two मतलब एक ऑक्सीजन के ऊपर चार्ज कितना है तो माइनस वन का। अब एक बात तो दोनों जाना कहां चाहते हैं, तो दोनों जाना चाहते हैं O minus two. कौन ज्यादा इलेक्ट्रॉन खाएगा सर, O जिसके ऊपर हाफ चार्ज है, O जिसके ऊपर हाफ चार्ज है, एक मिनट, O जिसके ऊपर हाफ चार्ज है वो जल्दी इलेक्ट्रॉन खाएगा सर, और वो जल्दी से किसमें जाना चाहेगा, O minus two में। ये कैसे जाना चाहेगा, तो ये लेट से और ये वाला थोड़ा कंपैरेटिवली जल्दी जाना चाहेगा। यानी कि अगर मैं बात करूं कि जल्दी इलेक्ट्रॉन सुपर ऑक्साइड खाना चाहता है या परऑक्साइड, तो जवाब है सर सुपर ऑक्साइड खाना चाहता है। यानी कि अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा हुआ, अच्छी ऑक्सीडाइजिंग पावर किसकी हुई, तो सर सुपर ऑक्साइड की ज्यादा हुई कंपेयर टू परऑक्साइड की। तो इसको देख लो, फिर हम आगे चलते हैं फटाफट से। चलिए नोट कर लिया होगा, होप सो, ठीक है। नेक्स्ट आगे हम चलते हैं, लिक्विड NH3 के साथ रिएक्शन को पढ़ते हैं। देखो लिक्विड NH3 का मतलब क्या होता है, लिक्विड NH3 का मतलब है NH3 को उठा के हमने पानी में डाल दिया है। ऐसा आप सोच रहे हो ना, गलत सोच रहे हो बेटा। लिक्विड NH3 का मतलब क्या होता है, एक कंटेनर लिया हमने, ठीक है, एक कंटेनर लिया, ठीक है, इसके अंदर हमने क्या NH3 क्या है, गैसियस है, कैसा है बोलो जल्दी, गैसियस, NH3 gaseous है, ठीक है। हमने ऊपर से क्या लगा दिया बेटा, पिस्टन लगा दिया। क्या लगा दिया, पिस्टन, और इस पे प्रेशराइज करना शुरू किया। क्या करना शुरू किया, प्रेशराइज करना शुरू किया। ये धीरे धीरे करते करते पिस्टन यहां आया, ठीक है, थोड़ा धीरे धीरे करते करते यहां पिस्टन आ गया, है ना। समझने की कोशिश करो, ये ऊपर से इस पे प्रेशर लगा रहे हैं, है ना, करते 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 पिस्टन को हम यहां तक ले आए। कहां तक ले आए बेटा, यहां तक ले आए। समझने की कोशिश करो, यहां पे करते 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 यहां तक ले आए, ठीक है। यहां तक ले आने के बाद से अब ये क्या बन जाएगा, लिक्विड NH3 बन जाएगा। प्रेशराइज कर दिया तो गैसियस चीज किसमें कन्वर्ट हो गई, लिक्विड में। किसमें कन्वर्ट हो गई बोले बेटा, लिक्विड में कन्वर्ट हो गई। अब समझने की कोशिश करो, तो ये लिक्विड NH3 है ना कि एक्वस NH3। जो आप NH3 को पानी में घुला हुआ सोचते हो वो होता है एक्वस NH3। तो अगर मैं बात करूं लिक्विड को, लिक्विड कह रहा हूं सॉरी, NH3 को पानी के साथ, NH3 को पानी के साथ हम एक्वस NH3 कहते हैं, एक्वस NH3 कहते हैं, ना कि लिक्विड NH3। लिक्विड NH3 ये नहीं होता है, पहले लिख दिया है मैंने, ठीक है। एक्वस NH3 कहते हैं, लिक्विड NH3 नहीं कहते हैं। अब समझने की कोशिश करो, ये जो लिक्विड NH3 होता है इसका काम क्या होता है, तो ये किसकी तरह काम करता है, तो ये सॉल्वेंट की तरह काम करता है। किसकी तरह काम करता है बेटा, तो ये करता है सॉल्वेंट की तरह काम। किसकी तरह काम करता है, सॉल्वेंट। सॉल्वेंट यानी वो मीडियम, यानी वो मीडियम जिसका काम है, जिसका काम क्या है कि मेटल एम प्लस को भी स्टेबलाइज करना और इलेक्ट्रॉन को भी। सर ये कहां से आ गया पिक्चर के अंदर, बेटा देखो यहां पे ये जो मेटल है, मेटल का सपना था बचपन से इलेक्ट्रोपॉजिटिव बने रहना, जिसके लिए मेटल को करना क्या पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन छोड़ना पड़ेगा। तो मेटल के खुद के ऊपर चार्ज कैसा आएगा, प्लस एक्स चार्ज आ जाएगा। समझ रहा हो मेरी बात को। तो ये मेटल केटायन बना और ये इलेक्ट्रॉन बना। तो जो लिक्विड NH3 लिया जाता है ये सॉल्वेंट की तरह काम करता है, ये मीडियम की तरह काम करता है। और इस सॉल्वेंट का काम क्या है कि इस मेटल केटायन को भी स्टेबलाइज करना और इस इलेक्ट्रॉन को भी स्टेबलाइज करना, दोनों को स्टेबलाइज करना किसका काम है बोलो जल्दी, लिक्विड NH3 को। मान लो लिक्विड NH3 मैंने ले रखा है x प्लस वाई। अब x प्लस वाई कोई भी इंटीजर हो सकता है, समझने की कोशिश करना। तो यहां पे देखो क्या बनता है, यहां पे बनेगा मेटल m प्लस एक्स, साथ में ये क्या बन जाएगा NH3 का होल x बन जाएगा, प्लस क्या बनेगा यहां पे, तो ये रहा इलेक्ट्रॉन और ये रहा NH3 और ये रहा Y, ये बना। समझने की कोशिश करना, इसे हम क्या बोलेंगे, अमोनिएटेड आयन। क्या बोलेंगे बेटा, अमोनिएटेड आयन। इसको हम क्या बोलेंगे, अमोनिएटेड आयन, अमोनिएटेड आयन बोलेंगे, ठीक है, अमोनिएटेड आयन। जबकि हम इसे क्या बोलेंगे बेटा, तो इसे हम बोलते हैं अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन। क्या बोलते हैं, अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन कहते हैं। क्या कहते हैं, अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन कहते हैं। मुद्दे की बात यह है बेटा कि इसे हम कहते हैं अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन। ये जो अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन है, इस इलेक्ट्रॉन के होने की वजह से ये जो स्पेसीज है ये इलेक्ट्रॉन रिच है या इलेक्ट्रॉन पुअर है, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट अगर मैं बोलूं तो, तो जवाब है कि सर इसके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होने की वजह से, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होने की वजह से ये कैसा होता है, तो ये होता है इलेक्ट्रॉन रिच होता है। कैसा होता है बोलो बेटा, इलेक्ट्रॉन रिच होता है। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इसके अंदर प्रेजेंट होंगे जिसकी वजह से इसे कहा जाएगा इलेक्ट्रॉन रिच स्पेसीज। यानी कि अगर कोई इसके पास आता है और कहता है भाई मुझे एक काम करो इलेक्ट्रॉन दे दो, तो इसको बिल्कुल भी ऐतराज नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसके पास भगवान का दिया हुआ खूब सारा इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो इलेक्ट्रॉन देने में इसको प्रॉब्लम नहीं होगी। अब देखना जरा गौर से, ये जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है ये पेयर्ड है या अनपेयर्ड है, तो जवाब है सर ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। कैसा है बोलो बेटा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन।
ठीक है, ये कैसा है? अभी हाल फिलहाल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। अनपेयर्ड है तो ये किसकी तरह बिहेव करेगा? पैरामैग्नेटिक की तरह। तो मुझे पता है कि जो क्वेश्चन बनेगा वो यहां से अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन वाले पॉइंट से आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। तो अब वो क्या-क्या पूछा जाएगा वो सारी बातें मैं आपको बता रहा हूं, लेकिन पहले इसको देख लो कि यहां अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन और यहां पे क्या कहा जाए अमोनिएटेड आयन, दो चीजें बनते हैं, अमोनोकृत आयन, अमोनोकृत इलेक्ट्रॉन कहा जाता है हिंदी में इसे। अब मुद्दे की बात यह है कि सर अगर मान लो यहां पे लिक्विड की जगह मैं एक्वस ले लेता तो क्या होता? तो आओ बेटा समझाते हैं क्या होता। लिक्विड की जगह अगर आप क्या ले लेते, लिक्विड की जगह अगर आप मान लो लेट सपोज क्या ले लेते, लिक्विड की जगह आप ले लेते एक्वस, तो एक्वस NH3 का मतलब क्या है समझने की कोशिश करो। ये रहा नाइट्रोजन, ये रहा हाइड्रोजन, ये रहा हाइड्रोजन, ये रहा हाइड्रोजन, ये रहा लोन पेयर। समझने की कोशिश करना है यहां पे। अब यहां पे अगर मैं तुमसे बात करता हूं, अगर एक्वस NH3 को ले लेते मेटल के साथ, मेटल क्या रिलीज करता? M प्लस और क्या देता बोलो बेटा? E माइनस देता। अब ये समझने की कोशिश करो, एक्वस का मतलब क्या है? एक्वस का मतलब है पानी। क्या है? पानी। अब इस पानी में क्या होता? पानी में ये पानी ब्रेक करता, H प्लस अलग होता, OH माइनस अलग होता, ठीक है। समझने की कोशिश करो। ये इलेक्ट्रॉन जो है ये कौन खा जाता? हाइड्रोजन खा जाता। जैसे ही हाइड्रोजन खाता यहां पे क्या बनाता? H फ्री रेडिकल बनाता। ऐसे ही मान लो दूसरा इलेक्ट्रॉन आता, दूसरा H प्लस आता, तो दूसरा वाला भी क्या बनाता? H फ्री रेडिकल बनाता। अब ये दोनों H free radical H free radical combine करते, ये दोनों H free radical H free radical combine करते हैं और फाइनली यहां पे क्या लिबरेट कर देते? H2 गैस, जिसकी वजह से रिएक्शन कंटेनर में बहुत सारी प्रॉब्लम आ जाती, बहुत सारी enormous amount of energy release होती और हो सकता था रिएक्शन कंटेनर के अंदर आग भी लग जाए। इस वजह से एक्वस NH3 हमने नहीं यूज किया। कहा जाता है कि लिक्विड NH3 और सारे एक्वस NH3 वगैरह से कैसे अलग है, तो यहां पे अगर हम बात करें तो यहां पे H2 गैस नहीं बनेगी, यहां पे हाई रिएक्टिव गैस यानी H2 गैस यानी H फ्री रेडिकल यानी H इलेक्ट्रॉन नहीं खाने वाला है। अब मुद्दे की बात आती है कि ये इलेक्ट्रॉन जो एसोसिएट हुआ है ये कैसे हुआ है, तो आओ बेटा यहां पे जरा गौर से देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन कैसे एसोसिएट होता है। देखो बेटा नाइट्रोजन NH3 की अगर हम बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? NH3 की, ठीक है। तो जब हम NH3 की बात करते हैं बेटा, तो नाइट्रोजन के पास होता है लोन पेयर। क्या होता है? Lone pair. तो यहां पे अगर हम बात करें, अच्छा हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है 2.1, नाइट्रोजन की कितनी है? 3 है। तो ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, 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 खींचेगा। तो यहां पार्शियल डेल्टा नेगेटिव और सॉरी पार्शियल, हाँ पार्शियल डेल्टा नेगेटिव और यहां पार्शियल डेल्टा पॉजिटिव आएगा।
अब जो इलेक्ट्रॉन है वो कहां जाके एसोसिएट होता है, वो इन ए, कहा जाता है NH3 के साथ जाके एसोसिएट हो जाएगा। जबकि अगर हम बात करें मेटल M plus के, M plus X के साथ कैसे ये एसोसिएट होता है, तो मेटल M plus X को किसकी जरूरत है, तो इलेक्ट्रॉन पेयर की। तो ये यहां से अपना इलेक्ट्रॉन पेयर उठा के दे देगा और यहां पे कुछ इस तरीके से ये क्या बनाएगा, अभी मैंने लिखा दो कंपोनेंट बनते हैं, एक बनता है M N S three X, तो वो देखो वो कैसे बना है, वो कुछ इस तरीके से बना है। मेटल का खाली कटोरा, उसके पास पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, उसने पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन उठा के दे दिया। अब अगर समझो कि इलेक्ट्रॉन कैसे NH3 के साथ अटैच्ड हुआ है, तो वो जो अटैच्ड हुआ है बेटा वो जरा गौर से यहां पे देखो वो कैसे अटैच्ड हुआ है, वो कुछ इस तरीके से अटैच्ड हुआ है, समझ रहे हो। तो इलेक्ट्रॉन का एसोसिएशन जो है वो इस, कुछ इस तरीके से है, समझ रहा हो मेरी बात को। तो इसको देख लीजिए फटाफट से पहले, फिर हम आगे चलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम आगे चलते हैं। लिखा हुआ है since electron is very much reactive hence is dissociate in water and forms H2। अभी जस्ट बताया कि पानी में ये कैसे, मतलब, इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा रिएक्टिव है तो पानी में जैसे ही डिसोसिएट होगा ये H को इलेक्ट्रॉन देगा, H free radical बनाएगा, H2 gas बना के उड़ा देगा। तो वही बात लिखी गई, since electron is very much reactive hence it dissociate in water and forms H2, ठीक है। While it associate with, while it associate with NH3 and forms, क्या फॉर्म करता है NH3 के साथ इलेक्ट्रॉन क्या बनाएगा, तो देखो बेटा NH3 के साथ अगर मैं आपसे बात करता हूं, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये hydrogen, partial delta positive, partial delta positive, partial delta positive, और ये क्या रहा आपका नाइट्रोजन का लोन पेयर। इलेक्ट्रॉन यहां पे क्या करेगा, तो इलेक्ट्रॉन यहां पे एसोसिएट हो के क्या बनाता था, तो मैंने आपको बोला E N H three Y बोला था या नहीं बोला था, जिसे हमने बोला था अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन। क्या बोला था बेटा बोलो जल्दी, तो हमने इसे अभी बोला अमोनिएटेड, अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन बोला, ठीक है। तो it associate with NH3 and forms ammoniated electron. क्या बनाता है बेटा, अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन बनाता है। क्या बनाता है, अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन बनाता है, ठीक है। Which is responsible for number of exceptional behavior. Number of exceptional behavior में फॉर एग्जांपल बता सकते हैं आप, तो पहला जो होता है वो होता है पैरामैग्नेटिक एंड कलर्ड। पहला क्या होता है बोलो बेटा, पैरामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक एंड कलर्ड। कैसा होता है, पैरामैग्नेटिक होता है और कैसा होता है, कलर्ड। अनुचुंबकीय और रंगीन होता है। कैसा होता है, अनुचुंबकीय और रंगीन। पैरामैग्नेटिक को हिंदी में कहा जाता है अनुचुंबकीय, और अगर हम बात करें कलर्ड को बोला जाता है रंगीन, ठीक है। तो यहां पे जरा गौर से समझने की कोशिश करो, पैरामैग्नेटिक एंड कलर्ड कैसे।
देखो बेटा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन था, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन था तो वो किसकी तरह काम करेगा? वो काम करेगा, बोलो बोलो किसकी तरह काम करेगा? वो काम करेगा आपका किसकी तरह? पैरामैग्नेटिक की तरह। Unpaired electron, generally unpaired electron containing species are paramagnetic and coloured, ऐसा मैंने केमिकल बॉन्डिंग के अंदर आपको बोला था, बताया भी था, ठीक है। तो यहां पे अगर मैं आपसे बात करूं कि यहां पे लिख देता हूं generally unpaired electron containing species are paramagnetic and coloured. कैसे होते हैं? पैरामैग्नेटिक होते हैं एंड कैसे होते हैं? कलर्ड होते हैं, ठीक है। और ये किसकी वजह से? ड्यू टू अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन। मैं ऊपर लिख देता हूं, चलो यहां पे दिस ऑल ड्यू टू, दिखाई दे रहा है ना, this all due to ammoniated electron. ये सारी प्रॉपर्टी किसकी वजह से है? अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन की वजह से है। खैर मुद्दे की बात पे हम आते हैं। दूसरी चीज अगर मैं आपसे बात करूं कि पहली चीज ये पैरामैग्नेटिक होता ही होता है और कैसा होता है? कलर्ड होता है। दूसरी चीज अगर मैं आपसे बात करूं, if concentration increases, if concentration of metal मैंने क्या कर दिया, बढ़ा दिया, इफ कंसंट्रेशन ऑफ मेटल बढ़ा दिया तो क्या होगा? मेटल अगर बढ़ा देता हूं तो इलेक्ट्रॉन भी बढ़ेंगे, number of electron will increase, number of electron will increase, number of electron will increase. अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ गया बेटा, अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ गया तो आप मुझे एक बात बताइए, क्या एक समय ऐसी आएगी जहां पे इलेक्ट्रॉन का नंबर इतना ज्यादा हो जाएगा कि अनपेयरिंग अब पेयरिंग में कन्वर्ट होगी, अनपेयरिंग अब पेयरिंग में कन्वर्ट होगी। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, मेटल की कंसंट्रेशन बढ़ी तो मेटल का काम है इलेक्ट्रॉन देना, इलेक्ट्रॉन का नंबर बढ़ा, इलेक्ट्रॉन का नंबर बढ़ा मतलब अनपेयर्ड से वो कैसा बन सकता है? पेयर्ड बन सकता है। तो यानी कि if number of electron will increase, pairing हो सकती है। क्या हो सकती है? पेयरिंग हो सकती है। और अगर पेयरिंग हो गई तो यानी कि वो डायामैग्नेटिक रहेगा या क्या हो जाएगा? डायामैग्नेटिक या पैरामैग्नेटिक? सर अगर पेयरिंग हो गई तो वो डायामैग्नेटिक हो सकता है, तो माइट पॉसिबल वो क्या बन जाए? डायामैग्नेटिक। इसीलिए एनसीईआरटी, माता रानी, गीता, बाइबल, कुरान के अंदर एक बात लिखी गई है कि अगर आप मेटल का कंसंट्रेशन बढ़ाते हैं तो कलर उड़ने लगता है। कलर उड़ने क्यों लगता है? क्योंकि वो डायामैग्नेटिक बन रहा है, और डायामैग्नेटिक बन रहा है, डेट इज वाई क्या होगा यहां पे? कलर उड़ने लगेगा। क्या होने लगेगा? कलर उड़ने लगेगा, कलर उड़ने लगेगा। समटाइम ये कैसा हो जाता है? कलर उड़ने लगेगा, बहुत ज्यादा कलर उड़ गया तो ये कलरलेस हो सकता है, या फिर ये किस कलर का होगा? ब्रॉन्ज कलर का होगा। किस कलर का होगा? ब्रॉन्ज कलर का। ब्रॉन्ज बोले तो कांसे जैसा रंग, समझ रहे हो, कांसे जैसा रंग होता है। जैसे कहा जाता है ना कि गोल्ड मेडल लेके आए, ब्रॉन्ज मेडल लेके आए, सिल्वर मेडल लेके आए, तो ठीक है, कांस्य पदक, पदक विजेता जिसे कहा जाता है ब्रॉन्ज मेडल वालों को, ठीक है। खैर, तो पहली चीज यह है कि पैरामैग्नेटिक होता है, कलर्ड होता है। अगर कंसंट्रेशन आपने बढ़ाया तो कैसा होगा बोलो जल्दी, कैसा होगा ये? का, का आपने अगर मान लीजिए कंसंट्रेशन ऑफ मेटल बढ़ाया तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इंक्रीज होगा, पेयरिंग हो सकती है, डायमैग्नेटिक बनेगा, कलर हो सकता है उड़ जाए, या कलर जो होगा वो कैसा होगा, ब्रॉन्ज कलर का होगा। अगर डाइल्यूटेड सॉल्यूशन होता है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है बेटा ये, बहुत important, very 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 important question. अगर डाइल्यूटेड होगा सॉल्यूशन, अगर डाइल्यूटेड होगा सॉल्यूशन, अगर विलयन जो होगा वो कैसा होगा, डाइल्यूटेड, तो ये कैसा हो सकता है, तो ये किस कलर का होता है, तो ये होता है बेटा ब्लू कलर का। कैसा होता है बोलो जल्दी, ब्लू कलर का होता है। कैसा होता है, ब्लू कलर का होता है। कैसा होता है बोलो जल्दी, ब्लू कलर का। अगर मैं बात करता हूं सॉल्यूशन कैसा होगा, डाइल्यूटेड होगा, तब तो वो ब्लू कलर का होगा। अगर मान लो, अगर, अगर मैं आपसे बात करता हूं, अगर सॉल्यूशन कॉन्सेंट्रेटेड हुआ तो ये कैसा होगा, कलरलेस या ब्रॉन्ज होगा। कैसा हुआ, कलरलेस और ब्रॉन्ज, ठीक है। तो ये बात आप याद रखेंगे कि अगर सॉल्यूशन कैसा हुआ, डाइल्यूटेड हुआ, तब तो ये ब्लू कलर का, अगर सॉल्यूशन कॉन्सेंट्रेटेड हुआ तो कलरलेस या ब्रॉन्ज। अब समझने की एक बात और कोशिश करो यहां पे तरीके से बेटा, एक बात बताओ, अगर मान लो मेटल का कंसंट्रेशन तुम बढ़ाते हो तो ऑब्वियस नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे यानी मोमेंट ऑफ आयन भी बढ़ेगा। समझ रहा हो मेरी बात को? अगर वैसे तो हम बात करें पैरामैग्नेटिक है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने का मतलब क्या है कि वहां पे मोमेंट वो शो करेगा, मोमेंट शो करेगा, डेट इज वाई हम इसे क्या बोलेंगे, कंडक्टिंग बनाएगा ये मीडियम को। क्या बनाएगा, due to ammoniated electron medium will be conducting. कैसा होगा, कंडक्टिंग होगा। कैसा होगा, कंडक्टिंग होगा। चौथी बात करें तो ये रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करेगा। क्या, किसकी तरह काम करेगा, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह। किसकी तरह काम करेगा, रिड्यूसिंग एजेंट। अब समझने की कोशिश करो, यहां पे अगर मैं तुमसे बात करता हूं तो देखो जरा गौर से, यहां पे ये रहा, एक मिनट, ये किस कलर का होता है, तो ये पहले मैं बता दूं, ये ब्लू कलर का होता है। यहां पर पहले लिख दूं, इंपॉर्टेंट बात तो यही है, ठीक है। अब समझने की कोशिश करो, मैंने कहा रिड्यूसिंग एजेंट, चूंकि ये इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है तो अगर इसके पास कोई इलेक्ट्रॉन मांगने आता है तो बड़ी आसानी से ये अपना इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, उसे डोनेट कर सकता है। तो चूंकि ये इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है, डेट इज वाई इलेक्ट्रॉन दे सकता है, डेट इज वाई ये किसकी तरह काम करेगा, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह। किसकी तरह काम करेगा बोलो बेटा, तो it will act as reducing agent since it is a electron rich species, Hence act as reducing agent. जरूरत पड़ने पे किसी को इलेक्ट्रॉन दे सकता है, दैट इज वाई कंडक्टिंग। तो मूवमेंट ऑफ आयन नेसेसरी होता है, आयन का होना जरूरी नहीं है, मूवमेंट ऑफ आयन का होना जरूरी है किसी भी, अ, मीडियम को कंडक्टिंग बनाने के लिए। तो यहां पे movement of, of ion is required to make medium conducting. समझ रहा हो मेरी बात को? तो ये चार बातें तो इंपॉर्टेंट है ही है। पांचवी बात ये है जो मैं आपको समझाना चाहता हूं कि मेटल को लिक्विड NH3 में लंबे समय के लिए रखोगे, बहुत लंबे समय के लिए, after a long period of time, for a long period of time, तो ये क्या बनाएगा? ये बना लेता है MnH2 प्लस क्या बना लेता है? H2 बना लेता है। क्या बना लेता है बेटा? MnH2 प्लस क्या बना लेता है? H2 बना लेता है। अब जवाब ये है कि अगर हम बात करें कि यहां पे आ, ऐसा क्यों हो रहा है, तो आओ इस बात को समझते हैं। देखो मेटल क्या है बेटा, मेटल का काम है लाइफ, मेटल का सपना क्या है, चलो मैं एक एक करके लेता हूं। मेटल का सपना लाइफ में इलेक्ट्रोपॉजिटिव बने रहना, मेटल का सपना लाइफ में इलेक्ट्रोपॉजिटिव बने रहना, क्या बने रहना? इलेक्ट्रोपॉजिटिव। इलेक्ट्रोपॉजिटिव बने रहने के लिए वो क्या देगा? तो इलेक्ट्रॉन देगा। तो खुद क्या बनेगा? तो खुद बनेगा मेटल एम प्लस एक्स बनेगा। ठीक है, अगर लंबे समय तक आप किसको NH3 के साथ लिक्विड NH3 में अगर आप इसको रखते हो, समझ रहा हो मेरी बात को, लिक्विड NH3 में अगर आप लंबे समय तक रखते हो इसको लिक्विड NH3, तो लिक्विड NH3 भी लंबे समय तक ऐसे अगर रखोगे तो ये क्या बनाएगा? ये बनाएगा H प्लस, प्लस बनाता है अमाइड आयन, NH2 माइनस बनाता है। क्या बनाता है? H प्लस और NH2 माइनस। अब यहां पे समझना, उस मीडियम के अंदर कॉन्टिन्यूअसली मेटल इलेक्ट्रॉन दिए जा रहा है। अब इलेक्ट्रॉन क्या होगा जरा गौर से देखो, तो ये रहा N, ये रहा H, ये रहा H, ये रहा H। अब इलेक्ट्रॉन बार बार जाके इसके पार्शियल डेल्टा पॉजिटिव वाले पोल से रिएक्ट करेगा। एक मिनट थोड़ा क्लियर लिखने दो। ये रहा N, ये रहा H, ये रहा H, ये रहा H। अब इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, बार बार इसके पार्शियल डेल्टा पॉजिटिव के साथ जा जाके क्या करेगा, इंटरेक्ट करेगा।
जब इंटरेक्ट करेगा तो समझने की कोशिश करना, एक समय बाद ये भी क्या रिलीज कर देगा, H plus, और बाजू में क्या बनेगा, NH2 minus. Now electron क्या बोलेगा कि एक काम कर, देख क्या नंगा भिखारी बनके तू घूम रहा है, तू एक काम कर, तू मेरे साथ ही क्यों नहीं आ जाता। बोला तेरे साथ आऊंगा तो क्या बनेगा, बोला देख तेरा एक कटोरा अभी क्या है, एकदम कंप्लीटली खा, एकदम खाली है, ठीक है, तभी इसकी वजह से तेरे सर पे एक पॉजिटिव चार्ज, मैं तुझे दूंगा इलेक्ट्रॉन, मैं तुझे क्या दूंगा, इलेक्ट्रॉन दूंगा, इससे तू क्या बन जाएगा, तो तेरे कटोरे में एक इलेक्ट्रॉन आ गया, यानी कि तू क्या बन जाएगा, एच फ्री रेडिकल बन जाएगा। क्या बन जाएगा, एच फ्री रेडिकल। मैंने कहा मान लो ऐसे ही दो H plus ion ले लिए और दो इलेक्ट्रॉन ले लिए तो क्या बनेगा, दो H free radical बनेंगे। दो H free radical को अगर थोड़ा एक्सपेंड करके दिखाऊं तो कुछ मुझे ऐसे नजर आएंगे, और जैसे ही मेरे भाई ये कंबाइन करेंगे यहां पे क्या रिलीज होगा, H2 gas. कैसा रिलीज होगा, H2 gas. कैसा क्या रिलीज होगा, H2 gas. यानी कि अगर मैं तुमसे बात करूं कि यहां पे तो मैंने रिलीज करवा दिया H2 gas को रिलीज करवा दिया, अब बचा क्या आपका, तो अब आप ढंग से देखेंगे बेटा तो आपका क्या बचेगा, एक तो NH2 minus ion है और एक क्या है, M plus X ion है। तो यानी कि M plus X क्या करेगा, तो ये NH2 के साथ कंबाइन करेगा, ठीक है, इसका चार्ज इसके पांव में, इसका चार्ज इसके पांव में, ये क्या बन गया, बन जाएगा MnH2। लेकिन ये कब होगा, जब आप लंबे समय के लिए, for a long period of time, for a long period of time treat करेंगे। ऐसा देखने को तब मिलेगा जब आप एक लंबे समय के लिए, एक लंबी अवधि के लिए, ठीक है, एक लंबे अंतराल के लिए, एक लंबे कहा जाता है ना कि समय, टाइम पीरियड के लिए जब आप ऐसा रखेंगे तो यहां पे MnH2 plus H2 gas उड़ने के चांसेस बनते हैं। तो इसको देख लीजिए, पहले तो इसको नोट करो फिर हम आगे चलते हैं। ये पहले देखो, एक मिनट सॉरी, ये वाला पहले देखो, ये वाला देखो, उसके बाद हम आगे चलते हैं। चलिए इसको नोट कर लो फटाफट से, आगे चलते हैं। Then ये, ठीक है, चलिए ये, ये भी कर लीजिए। चलिए बेटा अब हम आगे आते हैं, that is अपना नेक्स्ट पॉइंट पे हम आते हैं और इसका नाम है CASTNER KELLENER CELL. अब हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, CASTNER KELLENER CELL. पहला हमने क्या पढ़ा, reaction with liquid NH3। Then अब हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, CASTNER KELLENER CELL. CASTNER KELLENER CELL के अंदर क्या होता है, सबसे पहली बात हम ये समझते हैं। तो देखो बेटा होता क्या है इसके अंदर, used in manufacturing of, used in manufacturing of NaOH, जिसे हम कहते हैं बेटा कास्टिक सोडा भी। क्या कहते हैं? कास्टिक सोडा, इसे हम कहते हैं कास्टिक सोडा। तो NaOH के मैन्युफैक्चरिंग में इसका उपयोग किया जाता है, इसे हम कहते हैं कास्टिक सोडा। पहली चीज किससे बनाया जाता है? फ्रॉम रॉ मटेरियल। क्या होता है? तो रॉ मटेरियल यानी कि कच्चा पदार्थ जो होता है, रॉ मटेरियल की अगर हम बात करें तो रॉ मटेरियल होता है NaCl, कच्चा पदार्थ जो होता है जिससे बनाया जाता है, कच्चा पदार्थ, कच्चा पदार्थ जो होता है वो क्या होता है? तो वो होता है NaCl होता है। रॉ मटेरियल जो होता है वो NaCl होता है। NaCl से NaOH बनाया जाता है। ऐसी इंडस्ट्रीज जिनके अंदर कच्चा पदार्थ NaCl लिया जाता है, यानी NaCl रॉ मटेरियल से NaOH वगैरह या कास्टिक सोडा या फिर ऐसे कंपाउंड बनाए जाते हैं, ऐसी इंडस्ट्रीज को हम कहते हैं क्लोर एल्कली इंडस्ट्रीज। क्या बोला जाता है? क्लोर एल्कली इंडस्ट्रीज। ठीक है, पहली बात तो इंपॉर्टेंट ये हो गई। किसके मैन्युफैक्चरिंग में यूज किया जाता है? NaOH। रॉ मटेरियल क्या है? NaCl। चूंकि रॉ मटेरियल NaCl है, that is why ऐसी इंडस्ट्रीज को बेटा बोला जाता है क्लोर एल्कली इंडस्ट्रीज बोला जाता है। खैर मुद्दे की बात यह है कि आखिर ये NaOH बना तो बना कैसे, इसके बारे में हमें चर्चा करना है। सबसे पहले बेटा अगर हम लेंगे NaCl एक्वस लेते हैं, क्या लेते हैं? NaCl aqueous. NaCl aqueous लिया और इसको Hg कैथोड के साथ ट्रीट कर दिया। किसके साथ? Hg कैथोड के साथ ट्रीट किया। तो यहां पे जो बनता है वो आपका बनता है NaOH बनता है। क्या NaOH बनता है? लेकिन क्या सिर्फ NaOH बनता है? तो जवाब है नहीं साहब, ऐसा नहीं होता है सिर्फ NaOH बने। एक्चुअल में क्या होता है समझने की कोशिश करना। Na है और Hg है, तो होता क्या है यहां पे समझने की कोशिश करो। इलेक्ट्रोड के दो हिस्से हैं, इलेक्ट्रोड के दो हिस्से होते हैं, ठीक है। एक होता है एनोड और एक क्या होता है बेटा, कैथोड होता है। एक होता है एनोड, एक क्या होता है, कैथोड होता है। अब कैथोड पे क्या होता है समझने की वो कोशिश करो। सबसे पहली चीज अगर मैं बात करूं, ये रहा Na प्लस, ठीक है, negatively charge electrode, positively charge electrode, ठीक है, कैथोड और एनोड। अब समझो होता क्या है, एनोड पे सबसे पहले Cl माइनस जाता है। Let me change the colour of pen so that I can explain you in a better way, ठीक है। तो यहां पे ये क्लोरीन गया, क्लोरीन माइनस होता है, ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है, इलेक्ट्रॉन छोड़ता है। तो इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा तो क्या बनेगा, क्लोरीन फ्री रेडिकल। समझ रहा हो मेरी बात को? और ये क्लोरीन फ्री रेडिकल क्या करेंगे, एक दूसरे से कंबाइन करेंगे और यहां पे क्या रिलीज कर देंगे, Cl2 रिलीज कर देंगे। अब जो इलेक्ट्रॉन है एक्चुअल में, इलेक्ट्रॉन जो है ये कहां आया, ये कैथोड एंड पे। समझने की कोशिश करो, ये सोडियम को अपने पास बुलाएगा और सोडियम को पास बुलाने के बाद इसको इलेक्ट्रॉन खिलाएगा। अब इलेक्ट्रॉन खिलाएगा तो ये क्या बन जाएगा आपका, यहां पे अगर मैं बात करूं जैसे ही इलेक्ट्रॉन इसको खिलाया गया ये बन गया Na। अब प्रॉब्लम ये है, तुम्हारे मन में क्या सवाल उठना चाहिए कि सर यहां पे आपने एक्वस ले रखा है, अगर एक्वस की बात करते हो तो यहां H plus भी होगा और यहां पे आपने Na plus ले रखा है, और अगर सर हम जानते हैं कि H plus का जो डिस्चार्ज पोटेंशियल होता है वो क्या होता है, वो अगर हम बात करें Na plus से कम होता है डिस्चार्ज पोटेंशियल, डिस्चार्ज पोटेंशियल। अब तुम्हारे मन में सवाल उठेगा what is this discharge potential, क्या होता है बेटा, समझने की कोशिश करना। डिस्चार्ज पोटेंशियल की वैल्यू से हम यह डिसाइड करेंगे कि कौन इलेक्ट्रॉन को फास्टर रेट पे कैच करेगा। फॉर एग्जांपल, जिसका डिस्चार्ज पोटेंशियल जितना कम होगा वो उतना तेजी से इलेक्ट्रॉन गेन करना चाहिए। और अगर हम देखें डिस्चार्ज पोटेंशियल Na plus का ज्यादा है, ये जो Na plus है ये थोड़ा सा आलसी टाइप का आयन है, आलसी टाइप का केटायन है, मतलब कि ये क्या होता है, स्पेक्टेटर आयन है, दर्शक आयन है, आयनिक इक्विलिब्रियम में भी तुमने पढ़ा होगा। तो सुनो, ये एक्चुअल में ना ये थोड़ा आलसी किस्म का आयन है। कैसा है? आलसी किस्म का, इसीलिए इसे बोला जाता है स्पेक्टेटर आयन, दर्शक आयन बोला जाता है। क्या बोला जाता है? दर्शक आयन, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं थोड़ा आलसी किस्म का आयन होने की वजह से ये जल्दी इलेक्ट्रॉन कैच नहीं करता है, तो जल्दी कौन इलेक्ट्रॉन कैच करेगा? H plus. यानी अगर H plus catch करेगा तो यहां क्या बनना चाहिए? H2 बनना चाहिए। बनना क्या चाहिए? H2 बनना चाहिए। लेकिन बन फिर भी क्या रहा है? तो बन रहा है NaOH। तो इसका क्या लॉजिक है समझने की कोशिश करो। एक्चुअल में जो मरकरी कैथोड है ना, वो मरकरी कैथोड इसका डिस्चार्ज पोटेंशियल और कम कर देता है। डिस्चार्ज पोटेंशियल क्या कर देता है? और कम कर देता है। निरावेशन वोल्टा जिसे कहते हैं हिंदी में, क्या कहते हैं? निरावेशन वोल्टता, ठीक है। तो ये क्या करता है? Na plus का निरावेशन वोल्टता और कम कर देता है, डिस्चार्ज पोटेंशियल और कम कर देता है। समझ रहा हूं मेरी बात को? अगर डिस्चार्ज पोटेंशियल जल्दी कम कर और कम कर देगा तो जल्दी इलेक्ट्रॉन कौन खाएगा? तो Na plus खाएगा। तो यहां पे मैं कहीं साइड में लिख देता हूं, Hg cathode lowers down the discharge potential of Na plus ion, ठीक है। ये क्या कर देता है? Hg क्या करता है? ये लोअर डाउन कर देता है Na plus का।
अब Na plus का लोअर डाउन कर देगा तो क्या होगा, वो सारी बात समझेंगे। तो पहली बात समझ में आई, हमने Hg cathode क्यों यूज किया, ताकि हम Na plus की निरावेशन वोल्टता को, यानी कि अगर हम बात करें डिस्चार्ज पोटेंशियल को कम कर सकें, और अगर हमने डिस्चार्ज पोटेंशियल कम कर दिया तो वो इलेक्ट्रॉन को फास्टर रेट पे कैच करेगा। क्या करेगा? फास्टर रेट पे कैच करेगा। ठीक है, अगर देखा जाए प्रैक्टिकली एक्वस था पहले, समझ रहा हो मेरी बात को, एक्वस मतलब क्या होता है, पानी होता है, तो पानी तो रिलीज करेगा H plus ion, H plus ion का ऑलरेडी डिस्चार्ज पोटेंशियल कम है तो वो जल्दी इलेक्ट्रॉन खाना चाहिए। लेकिन Hg cathode क्या कर देता है, वो Na plus का यानी स्पेक्टेटर आयन का, यानी दर्शक आयन का, यानी आलसी आयन का, यानी Na plus का निरावेशन वोल्टता और कम कर देता है, तो वो क्या करता है, जल्दी से इलेक्ट्रॉन कैच कर लेता है। जब वो जल्दी से इलेक्ट्रॉन कैच कर लेगा बेटा, तो यहां पे ये क्या बनेगा, यहां पे आपका क्या बनेगा, समझने की कोशिश करना, Na बन जाएगा। अब ऐसा करने से क्या हो जाता है, तो मरकरी को एक लालच होता है। क्या लालच होता है, Na जो होता है वो मरकरी के साथ कंबाइन करके क्या बनाता है, NaHg बनाता है, जिसे हम कहते हैं अमलगम। क्या बोलते हैं, अमलगम। क्या बोलते हैं, अमलगम। ठीक है, तो ये लालच है इनका बेसिकली। इनका लालच क्या है कि Na plus Hg plus के साथ, सॉरी H, Na जो है वो Hg के साथ कंबाइन करके अब क्या बना लेगा, अमलगम। अभी मैंने याद करो आपको बताया था, क्या बताया था, अल्कली मेटल में सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम, लो फाई वाले केस में अभी पिछली क्लास में ही बताया था, सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम, ये पानी के साथ बहुत तेजी से रिएक्ट करते हैं। क्या करते हैं, विगरसली रिएक्टिव, रिएक्टिव होते हैं, एक्सप्लोसिव होते हैं पानी के साथ। तो जैसे ही NaOH को पानी के साथ हम डालेंगे बेटा, तो यहां पे क्या बनेगा, H plus, और यहां पे क्या बनेगा, OH माइनस। यानी कि इन दोनों में Na और Hg में जल्दी पानी के साथ कौन कंबाइन करेगा, तो जवाब है सर जल्दी कंबाइन करेगा Na, और ये क्या बनाएगा, NaOH plus क्या बनाएगा, H2। यानी कि अगर मैं तुमसे बात करूं, यहां पे NaOH भी बन गया और क्या बन गया, H2 भी बन गया। कैसे बना, Na अपना जब इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा तो उस इलेक्ट्रॉन को H खा के क्या बना लेगा, H2 बना लेगा, और Na plus किसके साथ कंबाइन कर जाएगा, OH माइनस के साथ, तो यहां पे क्या बन जाएगा, NaOH। तो पहले ही सवाल कि CASTNER KELLENER CELL से क्या हम सिर्फ कास्टिक सोडा का, अम, अ, मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, तो जवाब है नहीं। यहां पे तीन चीजों का प्रिपरेशन किया जाता है। पहला क्या है, H2, दूसरा पहला NaOH, दूसरा H2, तीसरा क्या हो गया, Cl2 हो गया। तो अगर आपसे पूछा जाए CASTNER KELLENER CELL से हम क्या-क्या चीजों की प्रिपरेशन कर सकते हैं, क्या हम H2 बना सकते हैं, बना सकते हैं, क्या हम Cl2 बना सकते हैं, बना सकते हैं, क्या हम NaOH बना सकते हैं, बना सकते हैं। मतलब तीनों का तीनों फॉर्मेशन किया जा सकता है। तो यहां पे ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी। तो अगर हम बात करें CASTNER KELLENER CELL, यहां पे लिख दे रहा हूं CASTNER KELLENER CELL can be used To manufacture, to manufacture H2, Cl2, NaOH तीनों का यहां पे, तो यहां पे लिख दे रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट बात है बेटा, ये तीनों का प्रिपरेशन के लिए यूज किया जा सकता है, तीनों का प्रिपरेशन के लिए यूज किया जा सकता है। यहां पे इन तीनों के प्रिपरेशन के लिए इसका उपयोग किया जा सकता है। तो CASTNER KELLENER CELL के बारे में जो इंपॉर्टेंट बातें थी वो ये कुछ बातें थी। अगर इतनी बातों को आप ध्यान रखते हैं, अपनी एनसीईआरटी, माता रानी, गीता, बाइबल, कुरान को ढंग से देखते हैं तो सवाल आपके बाहर नहीं निकलेंगे। तो इसको फटाफट से देख लीजिए और नोट कर लीजिए, फिर हम आगे चलते हैं इसी के साथ। चलिए आगे चले, है ना, आगे चले, चलते हैं फटाफट आगे, है ना। अब इसके बाद जो हम पढ़ने जा रहे हैं बेटा, वो हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, SOLVAY AMMONIA PROCESS। क्या पढ़ने जा रहे हैं, solvay ammonia process, solvay ammonia process, ठीक है। अब जो हम बात करेंगे बेटा वो हम बात करेंगे SOLVAY AMMONIA PROCESS। ये औद्योगिक विधि है, यानी इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन है। जैसे अभी लास्ट हमने किसका पढ़ा इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन, तो हमने NaOH का पढ़ा, कास्टिक सोडा का। अब जो हम औद्योगिक विधि यानी कि इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन, औद्योगिक विधि को, औद्योगिक तरीके को हम इंग्लिश में कहते हैं इंडस्ट्रियल मेथड या इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन, ठीक है। तो अब हम औद्योगिक विधि किसकी पढ़ने जा रहे हैं, तो इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन ऑफ क्या हम पढ़ने जा रहे हैं बेटा, तो इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन ऑफ हम पढ़ने जा रहे हैं। यहां पे देखना, सबसे पहली चीज इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन ऑफ Na2CO3। Na2CO3 का हम क्या पढ़ने जा रहे हैं यहां पे, अगर हम बात करें Na2CO3 का हम पढ़ने जा रहे हैं आपका इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन। अब देखो इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन में Na2CO3 की जब हम बात करते हैं तो दो बात करते हैं। अगर सिर्फ आपको Na2CO3 दिया है तो ये फॉर्मूला होता है किसका, सोडा ऐश का। किसका फॉर्मूला होता है, सोडा ऐश। मैंने बोला था सोडा वर्ड वहीं यूज होगा जहां सोडियम आएगा, ठीक है। तो जनरली सोडियम अगर आ गया तो सोडा वर्ड लगेगा ही लगेगा। अगर मैं इसी को लिख देता हूं Na2CO3.10H2O, ठीक है, तो इसी को हम कहते हैं बेटा वॉशिंग सोडा। क्या कहते हैं, वॉशिंग सोडा। कई दफा फॉर्मूले ही पूछ लिए जाते हैं, तो इसी को हम क्या कहते हैं, वॉशिंग सोडा कहते हैं। अब इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन Na2CO3 का कैसे होता है इस बात को हम समझते हैं। सबसे पहली चीज सुनो, इसके लिए दो बातें आपको याद रखनी है। पहली चीज, अगर हम बात करें सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, क्या सोडियम, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट, क्या बोलते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, इन दोनों में से कुछ भी ले लिया। और दूसरी चीज हम लेते हैं KHCO3, ठीक है, potassium hydrogen carbonate, potassium hydrogen carbonate, potassium hydrogen carbonate. इन दोनों में अगर सॉल्युबिलिटी देखी जाए तो KSCO3 की सॉल्युबिलिटी ज्यादा होती है बेटा। KSCO3 की सॉल्युबिलिटी जो होती है वो किसकी ज्यादा होती है, KSCO3 की सॉल्युबिलिटी ज्यादा होती है कंपेयर टू NaSCO3 के, ठीक है। मैं खुद ये बात मानता हूं कि मैं हर बार बोलता हूं सोडियम लग गया मतलब पानी में घुलनशील होगा, लेकिन बेटा ऐसे बहुत कम सोडियम सॉल्ट होते हैं जो कि पानी में घुलनशील बहुत कम होते हैं। तो कहा जाए NaSCO3 के बारे में तो ये स्प्रिंगली सॉल्युबल होता है, बहुत कम सॉल्युबल होता है पानी के अंदर, ठीक है। और ये क्या होता है, बहुत ज्यादा मतलब पानी में डालते ही घुलनशील होता है, तो पानी में डालते ही घुल जाता है, पानी में डालते ही घुल गया। ये तुरंत पानी में डालते ही तुरंत क्या होता है, जैसे ही पानी में आप इसे डालोगे तुरंत ये क्या हो जाएगा, घुल जाएगा। पहली चीज तो ये इंपॉर्टेंट बात आपको याद रखनी है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात अगर मैं आपसे बोलूं कि मैंने ले लिया NaHCO3, NaHCO3 और इसको किया मैंने हीट, इसको क्या किया, हीट किया। अगर NaHCO3 को मैंने ले लिया और इसको मैंने क्या कर दिया बेटा, हीट कर दिया, तो जरा गौर से समझना यहां पे क्या बनेगा। तो देखो होता क्या है, थोड़ा सा इसको एक्सपांड करके बताता हूं आपको। NaHCO3 का मतलब ये हो गया HO, आहा क्या हो गया, HO C double bond O O minus, ठीक है। यहां पे ऐसे ही मैंने ले लिया C double bond O O minus, ये क्या हो गया, OH हो गया, ठीक है। और यहां पे मैंने क्या ले लिया, Na plus ले लिया, ठीक है। समझने की कोशिश करना, दो NaSCO3 मैं लेता हूं तो यहां पे आपका क्या निकल जाता है बेटा, थर्मल डिकम्पोजिशन में याद करो बताया था। तो सबसे पहली चीज तो यहां पे आउट हो जाएगी वाटर, और क्या आउट होगा बेटा, तो यहां पे आउट होगा, बोलो बेटा क्या आउट होगा, तो यहां पे आउट होगा CO2, और यहां पे बचा क्या रह गया, तो दो NaCO3 बचा रह गया। तो क्या बचता है यहां पे, तो यहां बनता है Na2CO3 प्लस क्या बचता है बेटा, प्लस क्या बनता है वाटर, प्लस क्या यहां उड़ता है CO2 उड़ता है। देखो यहां पे CO2 भी उड़ेगा। थर्मल डिकम्पोजिशन ऑफ बाइकार्बोनेट में जाके आप देख लेना, मैंने कहा था Na2CO3 plus CO2 plus H2O बनता है। तो यहां पे जब NaHCO3 को लेके अपन हीट करेंगे तो यहां पे क्या बनेगा, Na2CO3 और प्लस क्या बनता है यहां पे H2O प्लस क्या बनता है CO2 बनता है। और मुझे पता है, समझने की कोशिश करो, मैंने कहा यह कैसा होता है, स्प्रिंगली सॉल्युबल होता है, तो एनहाइड्रस फॉर्म में इसको सेपरेट करना आसान होता है, लेकिन KSCO3 को सेपरेट करना उतना आसान नहीं होता है। KSCO3 की अगर बात किया जाए तो उसको सेपरेट करना उतना आसान नहीं होता है। क्या मेरी बात समझ में आई? चलिए, एक्चुअल मेरा पेन गिर गया है ना। तो अगर मैं बात करूं Na2CO3 plus H2O plus CO2, ठीक है, तो मैं क्या कह रहा था आपको कि एनहाइड्रस फॉर्म में Na2CO3 को सेपरेट करना आसान होता है, लेकिन अगर हम बात करें वहीं पे तो KHSO3 को, अ, KHSCO3 को सेपरेट करना आसान नहीं होता है। तो यहां पे अगर मैं आपसे बात करूं तो यहां पे क्या होता है बेटा, तो एनहाइड्रस फॉर्म में कहा जाए, सुनो, NaHCO3 को एनहाइड्रस फॉर्म में सेपरेट करना आसान होता है, वहीं, वहीं KSCO3 को सेपरेट करना, KSCO3 को सेपरेट करना आसान नहीं होता। समझ रहा हूं मेरी बात को? तो NaHCO3 को क्यों ऐसा होता है? क्योंकि ये कैसा है, sparingly soluble, soluble in water, sparingly soluble in water. और ये तो बनते ही भाई साहब हाईली सॉल्यूबल इन वाटर, तुरंत बनते ही घुल जाएगा, हाईली सॉल्यूबल इन वाटर। ये क्या होता है, हाईली सॉल्यूबल होता है पानी के अंदर, जबकि ये कैसा होता है, स्प्रिंगली सॉल्यूबल होता है पानी के अंदर। अब बात आती है important raw material, important raw material for the formation of, for the formation of NaH, for the, uh, formation नहीं, इन ऐसे लिख देते हैं, important raw material in solvay ammonia process, solvay ammonia process. Solvay ammonia process के अंदर आखिर इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल क्या होते हैं? तो पहला क्या होता है बेटा, तो पहला होता है CO2, दूसरा क्या होता है NH3, तीसरा क्या होता है NaCl, और चौथा क्या होता है वाटर। ठीक है, अब देखो याद रखने का तरीका भी बड़ा सिंपल है, यहां पे सबको चाहो तो आप याद रख सकते हो। कैसे याद रख सकते हो वो सुनो। CO2 एक एसिडिक गैस है, यानी ये हमने ले लिया एसिड। ये NH3 क्या होता है, तो एक बेस होता है क्लास ट्वेल्थ पी ब्लॉक के अंदर, ये लिखा हुआ भी है, ठीक है, क्लास ट्वेल्थ पी ब्लॉक के अंदर। तो ये क्या होता है, ये होता है बेस।
यहां पे NaCl की अगर हम बात करें तो इसे हम कहते हैं सॉल्ट, और ये क्या है आपका वाटर, ठीक है। तो acid, base, salt and water, चार चीजों का उपयोग किया जाता है किसके फॉर्मेशन में, SOLVAY AMMONIA PROCESS के दौरान हम चार चीजों का उपयोग करते हैं। One is acid, second one is base, third one is salt and fourth one is water. Now try to understand आखिर कैसे प्रिपरेशन होती है, लेकिन उसके पहले इंपॉर्टेंट ये है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, देख लीजिए ताकि हम आगे चलें, ठीक है। Acid plus base plus salt plus water, acid plus base plus salt plus water, चार चीजों का हम उपयोग करते हैं। चलिए इसी के साथ हम आगे चलते हैं और यहां पे हम देखते हैं क्या होता है। बेसिकली सबसे पहले क्या होता है बेटा, यहां पे NH3 लिया गया, ठीक है, NH3 को ट्रीट किया गया, चूंकि ये बेस है तो बेस को ऑब्वियस है किसके साथ ट्रीट करोगे सर, एसिड के साथ ट्रीट करेंगे, CO2 in presence of medium कुछ तो चाहिए वाटर, वाटर रिलीज करेगा H plus, H plus भाई साहब इनको निपटा देंगे, इनके लोन पेयर को। लोन पेयर को देखेंगे जैसे ही तुरंत पकड़ के वहीं पे क्या कहेंगे कि भैया देखो हमारा है कटोरा खाली, हम बौखलाए हुए हैं, हम छोड़ेंगे नहीं, और मेरे भाई रात को 10 बजे सीधा अटैक कर देते हैं इसके लोन पेयर पे। जैसे ही लोन पेयर पे अटैक करेंगे यहां पे ये बन जाएगा अमोनियम आयन, ठीक है, ये क्या बन जाएगा, अमोनियम आयन बन जाएगा। क्या बन जाएगा बोलो बेटा, अमोनियम आयन बन जाएगा। और साथ में अगर मैं बात करूं तो CO2 के साथ क्या होगा, तो ये देखो C double bond O double bond O, ठीक है, इसे हम कहते हैं बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, पीछे छोटा सा होता है एंटी बॉन्डिंग। एक है बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, एक है एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। क्या है बोलो जल्दी, एंटी बॉन्डिंग <coughs> मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। एंटी बॉन्डिंग और बॉन्डिंग में यहां देखो, यहां कितने इलेक्ट्रॉन है, तो यहां इलेक्ट्रॉन है टोटल चार। कितने इलेक्ट्रॉन है बेटा, चार इलेक्ट्रॉन है। अब देखो bond order is equal to formula क्या होता है, तो bond order is equal to होता है BMO minus ABMO divided by two. क्या होता है, BMO minus ABMO divided by two. BMO में देखोगे तो चार इलेक्ट्रॉन और यहां से जो रिलीज्ड OH माइनस है, क्या है, OH माइनस। ये OH माइनस करता क्या है बेटा, ये इसके एंटी बॉन्डिंग में आके इलेक्ट्रॉन देता है। जैसे ही इलेक्ट्रॉन देगा तो इस नेगेटिव चार्ज का मतलब हो गया दो इलेक्ट्रॉन, यानी ABMO में दो इलेक्ट्रॉन गए डिवाइडेड बाई दो, आंसर कितना आया वन। यानी कि ये एक बॉन्ड क्या कर जाएगा, टूट जाएगा। क्या कर जाएगा, टूट जाएगा। जैसे ही टूटेगा बेटा ये किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, तो ये कन्वर्ट हो जाएंगे COH, यहां पे O minus, यहां पे डबल बॉन्ड O, इसमें कन्वर्ट हो जाएंगे। यानी कि मैं लिख सकता हूं इसको HCO3 minus, ammonium hydrogen carbonate. ये देखो NH4 HCO3 minus बन चुका है। समझ रहा हूं मेरी बात को, आए ना। अब क्या होता है, अब देखो ये पहला स्टेप था, अब देखो दूसरा स्टेप क्या होता है।
तो दूसरा स्टेप ये होता है, ये रहा NH4 positive, ये कौन से ग्रुप का कैटायन है? तो जवाब है सर जीरो ग्रुप कैटायन है। क्या है? जीरो ग्रुप कैटायन। ये कौन से ग्रुप का कैटायन है? जीरो ग्रुप कैटायन होता है, ठीक है। अब यहां पे क्या बनेगा, तो N A H, NH4, uh, positive SCO3 negative को हम ट्रीट करते हैं किसके साथ? NaCl के साथ। तो Na plus बना, Cl minus बना। ये Na plus क्या करेगा, इसके साथ कंबाइन करेगा बेटा, और कंबाइन करके क्या बन जाएगा, तो ये बन जाएगा NaHCO3। साथ में क्या बनेगा, तो साथ में बनेगा NH4 plus Cl minus. एक छोटी सी जानकारी इस जीरो ग्रुप कैटायन के लिए मैं आपको यहां पे देना चाहूंगा, वो जानकारी ये है कि NH4 positive एक जीरो ग्रुप कैटायन है, जीरो ग्रुप कैटायन है। इस जीरो ग्रुप कैटायन का टेस्ट करने के लिए हम यूज करते हैं निजलर्स रिएजेंट। निजलर्स रिएजेंट बोले तो K2HgI4 in basic medium, ठीक है, ये इसको कन्वर्ट करेगा किस कलर की पीपीटी में, ब्राउन पीपीटी में। आयोडाइड मिला, आ, कहा जाए अगर यहां पे, अगर हम बात करें कि यहां पे क्या बनता है, तो मिलन्स ऑफ आयोडाइड बेस बनता है, है ना, तो इसे हम कहते हैं ब्राउन पीपीटी, ब्राउन कलर का होता है। खैर मुद्दे की बात पे हम आते हैं। यहां पे Na plus इसके साथ कंबाइन करके निकल गया। Now this is your sodium hydrogen carbonate. अब थर्ड प्रोसेस में क्या होगा वो देखो, तो इस NaHCO3 को लिया जाएगा और इसका किया जाएगा थर्मल डिकम्पोजिशन, ठीक है। और अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, यहां पे जरा गौर से देखिए, थर्मल डिकम्पोजिशन करेंगे तो क्या बनेगा। हालांकि यह बात मैं पहले भी बता चुका हूं, कहां बता चुका हूं, बाइकार्बोनेट का जब थर्मल डिकम्पोजिशन पढ़ा रहा था। खैर अभी वापस एक्सप्लेन कर दे रहा हूं। ये रहा Na plus, ये रहा O minus, ये रहा C डबल बॉन्ड O और ये रहा OH। ऐसे ही दूसरा हमने ले लिया, एक ले लिया Na plus O minus C double bond O और ये OH। ये यहां से क्या रिलीज हो जाएगा बोलो जल्दी, वाटर रिलीज हो जाएगा। जैसे ही यहां से पानी निकला, यहां पे माइनस एच टू निकला, जैसे ही यहां पे क्या निकल जाएगा, यहां पे निकल जाएगा CO2। क्या निकल जाएगा बोलो जल्दी, यहां पे निकल जाएगा CO2, यहां पे क्या निकल जाएगा, CO2 निकल जाएगा, ठीक है। अब बचा क्या, तो बचा आपका ये, आप ये देखिए यहां पे, ये देखो, ये बन गया आपका Na2CO3। तो यहां पे क्या क्या बनता है एग्जैक्टली, तो अगर मैं आपसे बात करूं तो यहां बनता है Na2CO3 plus यहां पे क्या बनता है बेटा, तो यहां पे बनता है H2O plus यहां पे क्या बनता है CO3। यानी कि अगर मैं बात करूं सोडा ऐश, जिसमें 10H2O जोड़ने पे वॉशिंग सोडा भी कहा जाता है, इसका उपयोग हम कैसे करते हैं? तो इसका उपयोग अगर हम बात करें, यहां पे समझने की कोशिश करो तो यहां पे इसका उपयोग हम कुछ इस तरीके से करते हैं। CO3 नहीं, सॉरी CO2 बनेगा ना, CO2, हाँ। इसका जो हम अगर बात करें कि NaHCO3 को लेके थर्मल डिकम्पोजिशन करवाया तो Na2CO3 plus H2O plus CO2 यहां पे बनेगा। अब एक जानकारी के लिए बात बताना चाहता हूं आप लोगों को, वो होता है NaHCO3। अब NaHCO3 का जब थर्मल डिकम्पोजिशन करोगे तो CO2 निकलेगा। तो आपको पता होना चाहिए NaHCO3 को कहा जाता है बेकिंग सोडा। क्या कहा जाता है? Baking soda. मैं इधर कहीं लिख दे रहा हूं, एक ब्रैकेट लेके रुको, हाँ ये वाला नहीं लेते हैं, ये वाला ले लेते हैं। सुनो यहां पे इंपॉर्टेंट, एक मिनट दिल में रखना इसको। देखो यहां पे सुनो क्या कहा जाता है बेटा, जो NaHCO3 है इसको बोला जाता है बेकिंग सोडा। क्या बोला जाता है? Baking soda. इसको जो बेकर्स होते हैं वो यूज करते हैं। कौन यूज करता है? बेकर्स, ठीक है, केक बनाने वाले बेकर्स यूज करते हैं। अब यहां पे क्या होता है, ये क्या रिलीज करता है थर्मल डिकम्पोजिशन पे हीट करने पे, तो ये CO2 release करता है। क्या रिलीज करता है? CO2। तो इस CO2 की वजह से जो केक बनता है वो क्या होता है? लाइट होता है, पफी होता है। समझ रहे हो मेरी बात को? देखने में भी अच्छा लगता है, खाने में भी अच्छा लगता है, लाइट होता है, हल्का होता है, पफी होता है, मतलब थोड़ा सा मोटा होता है, समझ रहे हो? तो बीच में क्या होता है, बीच में यही तो CO2 होते हैं आपके। तो बेकर्स यूज करते हैं केक को लाइट और पफी बनाने में। केक को लाइट मतलब हल्का होता है और पफी मतलब देखने में थोड़ा सा कहा जाता है फूला हुआ, ताकि भारी दिखे। तो लाइट और पफी बनाने के लिए, कैसा बनाने के लिए? लाइट और पफी बनाने के लिए। तो लाइट और पफी बनाने के लिए हम क्या यूज करते हैं? NaHCO3 का उपयोग करते हैं। समझ रहा हूं मेरी बात को? तो NaHCO3 का उपयोग करते हैं क्या बनाने के लिए? केक को लाइट और आ, पफी बनाने के लिए। अब इंपॉर्टेंट मुद्दा यह है कि आखिर NH3 को रिकवर कैसे किया जाए। अमोनिया को रिकवर करना भी है तो कैसे किया जाए? तो पहले इसको नोट कर लो, फिर हम एक्सप्लेन करते हैं आपको उस, वो सारी बातें। चलिए तो इसको देख लो। अच्छा एक चीज यहां पे नोटिस करो कि ये जो NH4Cl है, यहां पे तो इनिशियली हमने जो अमोनिया लिया था, इतना महंगा अमोनिया जो हम लेके आए थे, उसको एमी हम क्या कर रहे हैं, तो एमी पानी में बहा रहे हैं। देखो यहां पे समझने की कोशिश करो, एक्चुअल में होता क्या है, समझने की कोशिश करना। ये होता है वाटर सॉल्यूबल। क्या होता है? Water soluble.
है ना, ये वाटर सॉल्यूबल होता है। ये जो NH4Cl होता है ये क्या होता है, वाटर सॉल्यूबल होता है। जबकि अगर मैं बात करूं NaSCO3 की तो ये क्या होता है, वाटर इनसॉल्यूबल। समझने की कोशिश करना, ठीक है। तो ये तो पानी के रास्ते बह के निकल जाएगा। अब इतना महँगा अमोनिया लाए और तुम वैसे ही पानी में उसको बहा के निकाल रहे हो, ये तो इंडस्ट्रीज को घाटा में ले जाएगा। तो इंडस्ट्रीज क्या सोचती हैं, अगर तुम ही अगर किसी इंडस्ट्री के मालिक हो लेट सपोज, तो तुम क्या इसको बेकार जाने दोगे? नहीं जाने दोगे। तुम सोचोगे इससे अगर मैं कुछ बना सकता हूं तो क्यों ना बना। तो यहां पे क्या होता है कि यहां NH4Cl से क्या रिकवर किया जाता है आपका, यहां पे आपका रिकवर किया जाता है अमोनिया। अब देखो अमोनिया कैसे रिकवर किया जाता है। टू रिकवर अमोनिया, अगला इंपॉर्टेंट बात मैं करने जा रहा हूं, टू रिकवर अमोनिया, अमोनिया, ठीक है, कैसे अमोनिया को रिकवर किया जाता है। तो देखो बेटा सबसे पहले क्या लिया जाता है, यहां पे समझने की कोशिश करना। सबसे पहले यहां लिया जाता है CaCO3। अगर मैं तुमसे बात करूं CO3 मतलब क्या हो गया, तो ये O माइनस, ये O माइनस और ये डबल बॉन्ड O और ये क्या है Ca प्लस टू। ये आजू से भी इलेक्ट्रॉन लेता है, ये बाजू से भी इलेक्ट्रॉन लेता है। अब देखो जरा गौर से, यहां पे ये क्या कहता है, ऑक्सीजन नेगेटिव से कहता है कि देख तू अपना नेगेटिव दे दे। अब नेगेटिव दे दे, जैसे ही ये नेगेटिव लेगा तो ये क्या बनाएगा, CaCO3। अब CaCO3 को हम हीट करते हैं तो आपको कैल्शियम कार्बोनेट, जब मैंने थर्मल डिकम्पोजिशन ऑफ कार्बोनेट इसी चैप्टर में जब पढ़ाया तो मैंने आपको बताया था वहां पे कि क्या होगा। तो वहां पे क्या होता था, यहां से CO2 गैस निकलती थी और बची क्या चीज, तो बची आपकी CaO। तो ये क्या बना लेगा, CaO बना लेगा। तो सबसे पहली चीज CaCO3 को लेके अपन हीट करते हैं, थर्मल डिकम्पोजिशन करते हैं, तो ये क्या बनाता है, CaO प्लस CO2। अब दूसरी चीज क्या करते हैं, तो यहां पे अब CaO लेते हैं और इस CaO को लेके पानी में डाल देते हैं। कैल्शियम ऑक्साइड को लिया और इसको कहां डाल दिया, पानी में। पानी के दो कंपोनेंट है H प्लस और OH माइनस, ऐसे ही इसके दो कंपोनेंट है प्लस टू माइनस टू। यानी कि अगर मैं बात करूं कि ये माइनस टू वाला पार्ट किसके साथ चला जाता है, H के साथ। लेकिन एक ऑक्सीजन को जोड़ने के लिए कितने हाइड्रोजन की जरूरत है, दो, तो ये दो H2O निकलेंगे यहां से। सबसे पहले बचा क्या आपका, OH माइनस। अब OH माइनस कितना जुड़ेगा, इस Ca के ऊपर चार्ज कितना है, प्लस टू, प्लस टू के साथ कितने हुए, दो, तो ये बन जाएगा CaOH का होल ट्वाइस प्लस ये वाटर बन जाएगा। अब देखना इसी को हम कहते हैं CaOH का होल ट्वाइस वाटर को हम कहते हैं स्लेक्ड लाइम। क्या कहते हैं, स्लेक्ड लाइम, यानी भुजा हुआ चूना। क्या बोलते हैं, भुजा हुआ चूना, ठीक है, भुजा हुआ चूना, इसे हम कहते हैं भुजा हुआ चूना। अब देखो थर्ड स्टेप में क्या होता है, अगर मैं आपसे बात करूं तो थर्ड स्टेप में क्या होता है, अमोनियम सॉल्ट लेते हैं। क्या लेते हैं, अमोनियम सॉल्ट, और इसको किसके अंदर डालते हैं, स्लेक्ड लाइम के अंदर, यानी CaOH का होल ट्वाइस, इसे हम कहते हैं स्लेक्ड लाइम।
इसे हम कहते हैं स्लेक्ड लाइम। तो अमोनियम सॉल्ट को बेसिक मीडियम में डालते ही अमोनिया गैस निकल जाती है। तो ये नोट बना के भी लिख लोगे। जैसे ही हम डालेंगे कैसे क्या होगा समझने के पहले मैं समझा देता हूं आपको। देखो यहां पे क्या है, सी ए प्लस टू में है, ये प्लस टू दो सी एल को यहां से उड़ा के लेके जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, C A C L two plus plus. समझो यहां से ये रिलीज कर देगा एच प्लस आयन, ठीक है। अगर दो मोल ले लिया तो ये दो मोल H plus और दो मोल Cl minus भी, तो ये CaCl2 बन गया। अब दो मोल H plus क्या करेंगे, यहां पे जो OH माइनस वाला सेगमेंट है, OH माइनस वाला सेगमेंट है, इसके साथ कंबाइन करेंगे और यहां पे क्या बना देंगे, वाटर। बचा क्या आपका, तो बचा आपका NH3, तो यहां पे ये बन जाएगा NH3 और NH3 gas बनके उड़ना शुरू हो जाएगा। और इसको हम आ, कलेक्ट करके फिर लिक्विफाई कर लेंगे, लिक्विड NH3 के तौर पे यूज कर सकते हैं। तो सुनो इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या है बेटा, इंपॉर्टेंट मुद्दा इसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है वो लाइन इंपॉर्टेंट क्या है कि अगर हम बात करें कि अमोनियम सॉल्ट को, अमोनियम सॉल्ट को स्लेक्ड लाइम के साथ, स्लेक्ड लाइम के साथ, स्लेक्ड लाइम के साथ ट्रीट करते ही, करते ही या बेसिक मीडियम में डालते ही, बेसिक मीडियम, बेसिक मीडियम में डालते ही NH3 gas बन के उड़ जाएगी, NH3 gas बन के उड़ जाएगी, ठीक है। NH3 gas बन के क्या हो जाएगी, उड़ जाएगी। तो अगर हम बात करें, समझने की कोशिश करना है यहाँ पे कि स्लेक्ड लाइम के साथ जब अमोनियम सॉल्ट को स्लेक्ड लाइम में जैसे ही डालेंगे तुरंत NH3 gas बन के वहां से उड़नी शुरू हो जाएगी। तो इसको देख लो, फटाफट से नोट कर लो, फिर हम आगे चलते हैं। और इसी प्रकार कुछ इस तरीके से अगर हम बात करें तो NH3 यहां से क्या हो जाएगा, रिकवर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो हम बात करने वाले हैं बेटा, वो हम किसके बारे में बात करने वाले हैं, सीमेंट के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले हैं, सीमेंट। तो सीमेंट में तीन मुख्य वजह है, मुख्य सवाल पूछे जाएंगे। पहला पूछा जाएगा कंपोजिशन। क्या पूछा जाएगा, कंपोजिशन, यानी संगठन, किससे मिलके सीमेंट बना हुआ है, पहली इंपॉर्टेंट बात तो ये। दूसरी इंपॉर्टेंट बात इसमें पूछा जाएगा that is ratio. क्या पूछा जाएगा, ratio. And the third is setting of cement, setting of cement, ठीक है।
Setting of cement. Now the points come कि हम यहां कंपोजिशन, रेशियो और सेटिंग ऑफ सीमेंट तीन मुख्य बातें करते हैं, लेकिन सीमेंट के बारे में सबसे पहली चर्चा कहां की गई? सीमेंट जिस जगह पाया गया उस जगह का नाम था पोर्टलैंड। वहां क्वेरीज नाम का एक पत्थर था जो कि काफी हार्ड था। तो साइंटिस्ट लोगों ने सोचा क्या कि इसी को पाउडर्ड के फॉर्म में हम क्यों ना बना दें। अच्छा, उन्होंने अटेम्प्ट किया, अटेम्प्ट किया तो वो सक्सेसफुल भी रहे उन बातों में। अब बात आती है कि आखिर सीमेंट किन किन चीजों का मिलके बना हुआ है। तो चलिए शुरुआत करते हैं सर कि अगर हम कंपोजिशन यानी संगठन की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? कंपोजिशन यानी संगठन की बात। तो इसके अंदर क्या-क्या पाया जाता है? तो सबसे पहले CaO पाया जाता है, SiO2 पाया जाता है, Al2O3 पाया जाता है, ठीक है, MgO पाया जाता है, उसके बाद पाया जाता है Fe2O3 और पाया जाता है SO3। यानी कि ये कुछ चीजें होती हैं जो सीमेंट को मिलके बनाती हैं, ठीक है, पाउडर्ड फॉर्म में, ठीक है। ये छह चीजें, इनमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? रेशियो इंपॉर्टेंट है। जैसे कि अगर मैं आपसे बात करता हूं तो रेशियो कितना होता है लगभग इसका, अगर हम बात करें 50 से 60% केवल और केवल क्या पाया जाता है, यही CaO, कैल्शियम ऑक्साइड सबसे ज्यादा अमाउंट में पाया जाता है, सबसे ज्यादा अमाउंट में 50 से 60%। SiO2 की अगर हम बात करें तो ये लगभग 25 से 30% पाया जाता है, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं SO3 लगभग 1 से 2%, वहीं Fe2O3 अगर हम बात करें तो 1 से 2%। अगर मैं यहां पे आपसे अगर बात करता हूं तो यहां पे ये कितना पाया जाता है, तो ये लगभग 5 से 10% पाया जाता है। तो 75, 5 80, 80 2 82, 82 बचा कितना आपका, तो लगभग लगभग 18% बच रहा है, है ना। तो ये कहां पाया जाता है, तो अगर हम बात करें यहां पे 5 से 10% ये आपका पाया जाता है। और Al2O3 का रेस्ट अमाउंट में जो पाया जाता है वो Al2O3 पाया जाता है, ठीक है। मतलब CaO की अगर हम बात करते हैं तो कितना होता है लगभग लगभग सॉरी एक चीज मैंने यहां पे गलत लिख दिया, 2 से 3% ये होता है, सॉरी 2 से 3% ये होता है और ये 5 से 10% होता है, ठीक है। तो समझना, अगर हम बात करते हैं CaO की, CaO की समझने की कोशिश, सबसे ज्यादा अमाउंट में CaO पाया जाता है, उससे थोड़ा सा कम अमाउंट में SiO2, then Al2O3, then पाया जाता है MgO, then क्या पाया जाता है Fe2O3 and then पाया जाता है SO3 पाया जाता है। अब इसमें देखो क्या क्या रेशियो पूछा जाता है, तो देखो कंपोजिशन ये है, तो इसको याद रखने का तरीका कैसे याद रखोगे, तो यहां पे इन दोनों को मर्ज करो और लिखो काशी, ठीक है, काशी में आलू महंगे, काशी में आलू महंगे, काशी में आलू महंगे, ठीक है।
फिर से, काशी में आलू महंगे फिर से, ठीक है, काशी में आलू महंगे फिर से। अब समझो ये तो हो गया कंपोजिशन, मतलब काशी में आलू महंगे फिर से। अगर ये सीक्वेंस आपको याद है तो आपका सीमेंट का सवाल बन जाएगा। परसेंटेज याद रखने के लिए मैंने आपको बता ही दिया। अब जरा गौर से सुनो, रेशियो यहां पे पूछा जाएगा। तो पहला रेशियो किसका पूछा जाएगा बेटा? तो पहला रेशियो जो यहां पे पूछा जाएगा, पहला रेशियो यहां पे पूछा जाएगा that is, अगर हम बात करें तो यहां पे पूछा जाएगा CaO और SiO2 का रेशियो पूछा जाएगा, CaO और Si2O2, SiO2 का। तो CaO का अगर मैं मान लो कितना ले लेता हूं, 50 ले लेता हूं, 50 से 60% होता है, ठीक है। और यहां पे अगर हम बात करें कि लगभग ये कितना होता है तो 25 से 30% होता है, ठीक है। तो अगर आप करोगे तो यहां पे रेशियो जो आएगा CaO और SiO2 का जो रेशियो आता है वो आता है 2.5 से लेके 2.5 टू 4 रेशियो वेरी करता है, है ना, 2.5 से लेके 4 रेशियो। कैसे? तो 25 दूना 50 तो चला जाएगा, लेकिन 25 से अगर 60 को डिवाइड, 60 को अगर 25 से डिवाइड करोगे 2.5 टू 4, अगर 2.5 टू 4 रेशियो है, अगर सीमेंट के बोरे पे 2.5 टू 4 रेशियो अगर बता रहा है किसका, CaO plus SiO2 का, ठीक है, CaO और SiO2 का रेशियो जो बता रहा है लगभग 2.5 टू 4 बता रहा है, it means cement जो है वो एक अच्छी क्वालिटी का सीमेंट है। किसका है? अच्छी क्वालिटी का सीमेंट है। दूसरा अगर मैं आपसे बात करूं, एक रेशियो तो ये पूछा जाएगा, दूसरा पूछा जाएगा लाइम और क्ले का रेशियो। किसका पूछा जाएगा? लाइम और क्ले का। पहला रेशियो ये पूछा जाता है, दूसरा पूछा जाता है लाइम और क्ले का रेशियो। तो लाइम की अगर हम बात करें, लाइम क्या है? तो लाइम CaO, तो CaO अपॉन क्ले क्या होता है? तो क्ले होता है सिल्फी के ऑक्साइड। किसके? सिल्फी के ऑक्साइड। सिल्फी बोले तो SiAl और Fe, मतलब समझ रहा हूं मेरी बात को, इसको मैं बोल रहा हूं सिल्फी। क्या बोल रहा हूं? Sylphy, not selfie. You can call it selfie, ठीक है, याद रखने के लिए, लेकिन सल्फर जैसा कुछ नहीं है इसलिए मैं सेल्फी नहीं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं सिल्फी। तो सिल्फी के ऑक्साइड, जो सिल्फी के ऑक्साइड होते हैं, सिल्फी के क्या होते हैं? ऑक्साइड। सिल्फी के जो ऑक्साइड होते हैं, लाइम और क्ले का रेशियो उनके लिए पूछा जाता है। तो क्ले क्या है? तो सिल्फी के ऑक्साइड को क्ले कहा जाता है। अब जरा गौर से समझो, सिल्फी बोले तो सिलिकॉन, देन अल्युमिनियम, देन क्या हो गया आपका आयरन। तो यानी 25 5 30 और 1 31, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहां पे सीओ कितना है, 50 से 60% है। तो यहां पे अगर हम बात करें 60 डिवाइडेड बाई 30 अगर मैं करता हूं तो, या फिर 31 करता हूं, 31 अगर मैं करता हूं बेटा, तो ये कितना आ जाएगा? अप्रोक्सीमेटली 2 आ जाएगा। क्या आ जाएगा बोलो जल्दी? अप्रोक्सीमेटली 2 आ जाएगा। तो अगर मान लो लाइम और क्ले का, यानी लाइम और क्ले, क्ले बोले तो सिल्फी के ऑक्साइड का रेशियो लगभग 2 के करीब आ रहा है, मतलब वो एक अच्छी क्वालिटी का सीमेंट है। तो सीमेंट का सबसे पहली चीज कंपोजिशन, दूसरी चीज अगर हम, मैं बात करूं तो रेशियो, ये दो महत्वपूर्ण बातें थी जिनके बारे में हमें जानना बेहद जरूरी था। इसके अलावा थर्ड आता है that is setting of cement. अब सेटिंग ऑफ सीमेंट को करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, पहले पूरा नोट कीजिए फिर हम आगे चलते हैं इसको फटाफट से। तो इसको नोट कीजिए फिर हम आगे चलते हैं।
चलिए नोट कर लिया होगा। नेक्स्ट चलते हैं। अब हम आते हैं बेटा किस पे, लास्ट सेटिंग ऑफ सीमेंट पे। किस पे आते हैं? Setting of cement. तो सेटिंग ऑफ सीमेंट की जब हम चर्चा करते हैं बेटा, तो सेटिंग ऑफ सीमेंट के अंदर समझने की कोशिश करना क्या-क्या बनता है, ठीक है। तो सेटिंग ऑफ सीमेंट के अंदर सीमेंट लेते हैं, इसको किससे ट्रीट करते हैं? वाटर से। तो यहां क्या बनता है बेटा? पेस्ट बनता है। क्या बनता है? पेस्ट बनता है। और यहां पे जैसे ही सीमेंट और पानी को लोगे तो ये बहुत ही ज्यादा हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है। जैसे ही हम पानी में डालते हैं वो क्या हो जाते हैं? इररिवर्सिबली इंटरलॉक्ड हो जाते हैं। उनके कंस्टिट्यूएंट क्या कर जाते हैं? इररिवर्सिबली इंटरलॉक्ड कर जाते हैं, जिसकी वजह से यहां हाई नॉमरस ऑफ एनर्जी निकलती है। डेट इज वाई ये कैसा हो जाता है? प्रोसेस एक्सोथर्मिक हो जाता है। It means delta H would be what? Negative, ठीक है। Delta H would be what? Negative. Now try to understand, cement को वाटर में डाला तो पेस्ट बन गया, और पेस्ट बनने के बाद रिएक्शन क्या हो गई? बहुत ज्यादा इररिवर्सिबली हाईली एक्सोथर्मिक हो गई। नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर हम बात करें सीमेंट को वाटर में डाला पेस्ट प्लस हाईली एक्सोथर्मिक ये रिएक्शन बन गई, ठीक है। अब इस प्रोसेस को स्लो करने के लिए एक सॉल्ट का यूज करते हैं। प्रोसेस को, ये हाईली एक्सोथर्मिक ना हो, इस प्रोसेस को स्लो करने के लिए, प्रोसेस स्लो करने के लिए एक सॉल्ट का उपयोग किया जाता है। उस सॉल्ट का नाम है बेटा जिप्सम। क्या नाम है? जिप्सम। कहां पढ़ाया सर आपने? याद करो थर्मल डिकम्पोजिशन ऑफ सॉल्ट जब मैं पढ़ा रहा हूं तो वहां जाके देखो एक ग्रीन विट्रियोल है, एक ब्लू विट्रियोल है, ठीक है, एक व्हाइट विट्रियोल है, और नीचे देखो वहां पे पढ़ा रखा है जिप्सम। जाके देखना थर्मल डिकम्पोजिशन ऑफ सल्फेट के अंदर कहां है, लेक्चर नंबर वन के अंदर कौन सी जगह पे, तो कार्बोनेट, नाइट्रेट और सल्फेट, तीन आयन का थर्मल डिकम्पोजिशन बताया था पहले लेक्चर में, उसी सल्फेट के अंदर है, ठीक है। तो यहां पे अगर हम बात करें इस प्रोसेस को स्लो करने के लिए एक सॉल्ट का उपयोग करते हैं जिसका नाम क्या है, जिप्सम है, ठीक है। सॉल्ट का उपयोग किया जाता है जिप्सम। इसके बाद जो सबसे लास्ट पॉइंट आता है इसके बारे में वो क्या आता है, तो important ingredients, important ingredients, important ingredients of, important ingredients of Portland cement. Portland cement के आ, कहा जाए पोर्टलैंड सीमेंट के इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स क्या होते हैं, तो पोर्टलैंड सीमेंट के, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट कर लेना, ठीक है। देखो क्या क्या होता है, तो इसके अंदर पाया जाता है डीसीएस, और फिर क्या पाया जाता है टीसीएस, और क्या पाया जाता है टीएएल। अब देखो ये क्या है, डीसीएस का मतलब क्या है, तो डीसीएस का मतलब है डाई कैल्शियम सिलिकेट। क्या होता है, डाई कैल्शियम सिलिकेट। वहीं अगर हम बात करें टीसीएस का मतलब क्या है, तो उसका मतलब है ट्राई कैल्शियम सिलिकेट। और टीएल का मतलब क्या है? तो tri aluminate, tri calcium aluminate. ये तीन चीजें इसके अंदर इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स पाई जाती हैं, जिसमें डीसीएस पाया जाता है लगभग 26%, ठीक है, 26%, टीसीएस पाया जाता है लगभग 51%, वहीं ट्राई एल्यूमिनेट पाया जाता है 11% पाया जाता है। डीसीएस बोले तो two C A O dot S I O two, इसको हम बोलते हैं डाई कैल्शियम सिलिकेट, समझ रहा हूं, two C A O dot S I O two, ठीक है। इसको हम बोलते हैं three C A O dot three C A O dot S I O two, और इसका फॉर्मूला क्या होता है? तो three C A O dot L two O three, ये होता है ट्राई एल्यूमिनेट। ये क्या है? ट्राई कैल्शियम सिलिकेट। ये क्या है? Di calcium silicate. तो इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स की जब हम बात करते हैं किसके अंदर, सेटिंग ऑफ सीमेंट के अंदर, तो हमें ये कुछ जानकारियां महत्वपूर्ण प्राप्त होती हैं, ठीक है। इसी के साथ सीमेंट जो था वो आपका टॉपिक समाप्त हुआ। बहुत बहुत धन्यवाद इतनी देर लेक्चर को सुनने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, उसमें हम फिनिश कर देंगे किसको, एस ब्लॉक को, देन नेक्स्ट ऑन हम चालू करेंगे अपना next chapter that is hydrogen, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच इतनी देर मुझे सुनने के लिए। बस मस्त रहिए, पढ़ाई करते रहिए, ठीक है बेटा। चलो बाय बाय।